जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब अच्छे होंगे, एकदम बेहतरीन होंगे, एकदम शानदार होंगे। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। दीपचंद्रा राजपूत, सोनू, विकास यदुवंशी, निखिल राजपूत, रवि सिहाग, निखिल राजपूत, लक्ष्मी मेनवाल, सूरज, रोबिन, ज्योति, ऋषिकेश, सभी सभी दोस्तों का बहुत बहुत स्वागत है बच्चे इस प्रैक्टिस सेट में। एक बहुत शानदार सा प्रैक्टिस सेट, सोमवार से शुक्रवार तक चलने वाले बेस्ट फोर्टी क्वेश्चंस, उसी एक वादे के साथ फिर से कि सबसे मजबूत जीएस के लिए अगर कुछ होगा तो ये प्रैक्टिस सेट होगा। और शुरू करते हैं प्यारे दोस्त, आज का पहला प्रश्न आप लोगों के सामने है, नीति निदेशक तत्व। आज के प्रश्न शुरू होंगे आपका डीपीएसपी से, directive principles of state policy से। आज और कल में हम डीपीएसपी के जो सारे महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं वो खत्म कर देंगे। तो शुरू करने जा रहे हैं भैया, एक बार सारे प्यारे दोस्त थम्स अप कर देंगे और एक उत्साह के साथ, एक उत्साह के साथ उत्तर देंगे। प्रश्न को बहुत ध्यान से पढ़ेंगे हमेशा और विकल्पों को भी। नीति निदेशक तत्व और अधिकारों को संविधान की मूल आत्मा किसने कहा है? नीति निदेशक तत्वों को संविधान की मूल आत्मा किसने कहा और अधिकारों को? तो वो व्यक्ति कौन है, क्या बोलेंगे फटाफट से? ए ए ए ए भीमराव अंबेडकर। आप गलत कह रहे हैं, गलत उत्तर आपका आता हुआ प्यारे दोस्त, ठीक है। भीमराव अंबेडकर जी ने इनको कहा था आपका आर्थिक लोकतंत्र जो है ये आपका इसकी स्थापना के लिए, लोकतंत्र की स्थापना के लिए जरूरी है। ग्रेनविल ऑस्टिन ने कहा है, किसने कहा है? ग्रेनविल ऑस्टिन ने कहा है डीपीएसपी को। मैं नीति निदेशक तत्वों की बात कर रहा हूं। के एम मुंशी ने इनको चेक की, चेक कहा, किसको? डीपीएसपी को कहा चेक। बोले ये एक ऐसा चेक है जो बैंक पर निर्भर करता है। किस पर? बैंक की सुविधा एवं संसाधनों पर निर्भर करता है। यानी कि क्योंकि डीपीएसपी क्या है, थोपे नहीं जा सकते। डीपीएसपी का पालन अगर स्टेट नहीं करता है तो क्या है, उनको हम थोप नहीं सकते हैं, ठीक है। टी टी कृष्णमाचारी की बात करते हैं, इन्होंने क्या कहा था? इन्होंने कहा था भावनाओं का, भावनाओं का एक स्थायी कूड़ाघर, भावनाओं का एक स्थायी कूड़ाघर बोलेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, नोट कर लेंगे। भावनाओं का एक स्थायी कूड़ाघर डीपीएसपी को किसने कहा? तो डीपीएसपी को किसने कहा? टीटी कृष्णमाचारी ने कहा। कोई दिक्कत? तो आंसर हो जाएगा आप लोगों का प्यारे बच्चे बी। मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं, मुझे बताओ डीपीएसपी जो है आपके, क्या बोलोगे? डीपीएसपी जिनको राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहते हैं, किस भाग के अंतर्गत आएंगे, कौन से अनुच्छेद से लेकर के कौन से अनुच्छेद तक इनको बताया गया है, फटाफट से बोलेंगे। और तीसरा प्रश्न है कहां से लिए गए हैं, कहां से लिए गए हैं।
कहां से लिए गए हैं? तो आप कहेंगे भैया, और जहां से लिए गए वहां के किस अनुच्छेद से लिए गए हैं, किस अनुच्छेद से लिए गए हैं, और जहां से लिए गए हैं वो आप कहेंगे जी आयरलैंड का संविधान है। तो क्या बोलोगे? भाग चार में, चार ए वाले ये सारे गलत हैं, भाग चार ए में आपके मूल कर्तव्य बताए गए हैं। चार ए अनुच्छेद क्या है? छत्तीस से इक्यावन तक है। कहां से लिए गए हैं? आयरिश संविधान से लिए गए हैं। आयरिश संविधान बोले तो आयरलैंड का संविधान, किसका? आयरलैंड का संविधान। और आयरलैंड का संविधान यानी कि जो आयरलैंड का संविधान है वो कब तैयार हुआ था? उन्नीस सौ सैंतीस में बनकर तैयार हुआ था। पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्या बोलोगे? आयरलैंड का संविधान कब बनकर के तैयार हुआ? तो क्या बोलोगे? उन्नीस सौ सैंतीस में बनकर के तैयार हुआ था। किस अनुच्छेद से लिए गए हैं? तो आयरलैंड के, आयरलैंड के संविधान के, आयरलैंड का जो कॉन्स्टिट्यूट, क्या बोलोगे, आयरलैंड का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके आर्टिकल पैंतालीस से लिए गए हैं। किससे? आर्टिकल पैंतालीस से प्यारे दोस्त लिए गए हैं। इतनी बातें आपको याद रखनी होंगी। नीति निदेशक तत्वों की प्रकृति कैसी है? क्या बोलेंगे? What is the nature of directive principles state policy? न्यायोचित है क्या? इन कोई मान के चलो कोई सरकार डीपीएसपी का पालन नहीं कर रही है, जैसे नस्ल सुधार के प्रोग्राम के लिए केंद्र सरकार ने या संविधान में कहा गया, लेकिन सरकार नहीं कर रही है, तो क्या बोलोगे? न्यायोचित, गैर न्यायोचित। न्यायोचित भी हैं और गैर न्यायोचित भी हैं। तो सी बता रहे हैं बहुत सारे बच्चे, वो सभी गलत हैं, याद रख लेना, गैर न्यायोचित हैं। विकल्प बी वाले सारे दोस्त ठीक हैं, अनजस्टिफाइड। क्या बोलोगे? गैर न्यायोचित मतलब इनको आप वाद योग्य नहीं है। डीपीएसपी क्या है? क्या बोलोगे? डीपीएसपी वाद योग्य नहीं है। वाद योग्य है या नहीं है? नहीं है, मतलब इनके खिलाफ अगर सरकार नहीं पालन कर रही है मुकदमा दायर नहीं किया जाएगा। फंडामेंटल राइट्स कैसे बताए थे? बताएं फटाफट से। मैंने आपको बताया था मौलिक अधिकार आपके बोलो वाद योग्य हैं या नहीं है, तो आप कहेंगे मौलिक अधिकारों का अगर पालन नहीं हो रहा है तो वो वाद योग्य है, सीधे सुप्रीम कोर्ट व्यक्ति जा सकता है, लेकिन डीपीएसपी नहीं है। लेकिन डीपीएसपी क्या परिवर्तनीय है? परिवर्तनीय मतलब क्या बोलोगे? इनको एनफोर्स किया जा सकता है, बदलाव हो सकता है इनमें, हाँ जी परिवर्तनीय हैं। तो दो प्रकृतियां इसकी याद रख लेना। क्या बोलोगे? ये वाद योग्य नहीं है और परिवर्तनीय है। क्या बोलेंगे? परिवर्तनीय है। कोई दिक्कत इस बात में? यहां तक की बात में कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट, दशा व दिशा के आधार पर नीति निर्देशक तत्वों को कितनी श्रेणियों में बांटा जा सकता है? बांटा जा सकता है। दो तरह के प्रश्न बनेंगे, आपसे पूछेगा तीन चार पांच छह, तो क्या आंसर आएगा? पहली बात, पहली बात प्यारे बच्चे मेरी बात सुनना, आपसे पूछेगा जो संविधान है, संविधान में डीपीएसपी को कितनी कैटेगरी में बांटा गया है, संविधान में डीपीएसपी को कितनी कैटेगरी में बांटा गया है, कितनी कितनी श्रेणी में बांटा गया है, तो कितनी श्रेणी में, तो आप कहेंगे शून्य। क्या बोलोगे? शून्य, क्योंकि ऐसा कोई प्रावधान, ऐसा कोई प्रावधान नहीं किया गया है। क्या बोलेंगे? ऐसा कोई प्रावधान नहीं किया गया है।
इसीलिए उसने बोला संविधान के अनुसार नहीं, उसने ये नहीं बोला संविधान के अनुसार, तो संविधान के अनुसार तो बांटा ही नहीं गया है, शून्य। लेकिन बात आई दशा व दिशा के आधार पर अगर पूछे, यानी दशा व दिशा, अब वो ये नहीं कह रहा संविधान के अनुसार, दशा एवं दिशा के अनुसार उसको तीन भागों में बांटा जा सकता है। कितने भागों में बोलेंगे प्यारे दोस्त सौरभ गांगुली जी, कितने भागों में? तीन भागों में बांटा जा सकता है। तीन भाग कौन कौन से हैं, ध्यान से देखेंगे। तो तीन भाग कौन कौन से होते हैं आपके? इन्होंने बोला कि भाई जो हमारे डीपीएसपी है उनको बांटने के लिए हम कैसे बांट सकते हैं। एक तो समाजवादी सिद्धांत बोले इन्होंने, कौन से सिद्धांत? समाजवादी सिद्धांत बोले। एक बोले दूसरे गांधीवादी सिद्धांत, और तीसरे कौन से सिद्धांत बोले? तीसरे बोले उदार बौद्धिक सिद्धांत। क्या बोलेंगे इनको? उदारवादी कह सकते हैं। तो तीन तरीके से बांटा जा सकता है। बोलो एक बार कौन कौन से? समाजवादी, गांधीवादी और आपका उदारवादी। समाजवादी में कौन कौन से डीपीएसपी आते हैं? डीपीएसपी कौन कौन से आएंगे? एक तो अनुच्छेद 38 इसमें आएगा, अनुच्छेद 38 आता है, 39 आता है आपका प्यारे दोस्त क्या बोलोगे, 39 आता है, 39 एक इसमें आएगा, इसी में आता है आपका 41 इसी में आएगा, 42 इसी में आएगा, 43 इसी में आएगा, 43 ए इसी में आएगा और आपका 47 इसी में आएगा। ठीक है, इसको बोलते हैं। और कई बार पूछा गया, इसी बार यूपीएसआई में पूछा गया कि कौन सा निम्नलिखित में से गांधीवादी सिद्धांत के अंतर्गत आता है। अनुच्छेद दे देता है आपको। और गांधीवादी सिद्धांत की बात करते हैं, गांधीवादी में कौन कौन से आते हैं? सबसे पहले तो ग्राम पंचायत वाला आएगा आपका, फिर 43 आएगा, 43 के बाद में फिर आपका 43 बी आता है, 43 बी के बाद में 46 आता है आपका, 47 आता है और 48 आता है। इसी तरह उदारवादी की बात करते हैं, इसमें कौन कौन से? 44 आएगा आपका, 45 आएगा, 48 आएगा, 49 आता है, 50 आता है और 51 आता है। देखने की बात क्या है, ध्यान से देखना, ध्यान से देखना। अब आप कहोगे भैया आपने ये जो लिख दिया यहां पर, ध्यान से देखो, जैसे मैंने इसमें क्या लिख दिया, 43 लिख दिया, ये देखो यहां ध्यान से, और इधर देखो, इधर भी 43 लिख दिया, तो 43 दोनों में कैसे, 43 दोनों में कैसे, ये बात समझने की है। तो यहां जो समाजवादी में 43 है, यहां आर्टिकल 43 में बात की गई है मजदूर के लिए निर्वाह मजदूरी की, तो निर्वाह मजदूरी वाला जो कॉन्सेप्ट है वो तो आता है आपका किसमें, समाजवादी में। और 43 में जो कुटीर उद्योग की भी बात की गई है, वो कुटीर उद्योग आपका चला जाता है किसमें, गांधीवादी सिद्धांत में। और कौन सा आप देखोगे ध्यान से, मैंने बोला यहां देखो, यहां क्या है आपका 47 मैच है और यहां भी 47 आपका मैच है। इस वाले 47 में पोषाहार को तो रखा गया है समाजवादी सिद्धांत में, और इस वाले 47 में जो नशीली, आर्टिकल 47 पढ़ा होगा ना, नशीली दवा जो होती है, ड्रग्स होते हैं, इन सबको कहां रखा गया आपका गांधीवादी सिद्धांत में रखा गया है। यहां देखो ध्यान से 48 है और यहां भी क्या है, ध्यान से देखो 48 है। क्या बोलोगे, यहां भी 48 है और यहां भी क्या रखा गया है आपका 48 को रखा गया। इस वाले 48 में क्या है, इसमें रखा गया है कृषि, कृषि को, पशु को रखा गया है, कृषि को, पशु को और साथ में आपका पर्यावरण को भी रखा गया है। लेकिन मैं बात करूं इस वाले 48 में क्या है, इस वाले 48 में बताई गई है आपकी पशु नस्ल को रखा गया है। किसको? पशु नस्ल को रखा गया है। और कोई सा तो नहीं है कॉमन? बोलो भाई। अब मुझे बताओ आर्टिकल 40 में क्या बताया गया है, फटाफट से बोलो। आर्टिकल 40 में प्यारे दोस्त क्या बताया गया है? तो ग्राम पंचायत का गठन बताया गया है। क्या बताया गया है? ग्राम पंचायत का गठन बताया गया है। किसमें? आर्टिकल 40 में। और ग्राम पंचायत को लेकर के कौन दो व्यक्ति विरोधी थे, बोलो फटाफट से कमेंट सेक्शन में। तो भीमराव अंबेडकर जी और साथ में गांधी जी। क्या बोलोगे? भीमराव अंबेडकर जी और गांधी जी ये क्या थे? ग्राम पंचायतों के गठन को लेकर एक दूसरे के विरोधी थे। गांधी जी का कहना था ग्राम पंचायतों का गठन होना चाहिए, भीमराव अंबेडकर जी का कहना था क्या बोलेंगे कि ग्राम पंचायतों का गठन नहीं होना चाहिए। क्या बोलेंगे? नहीं होना चाहिए। 38 में बताओ भैया, आर्टिकल 38 में क्या बताया गया है? इसमें सामाजिक, राजनीतिक एवं आर्थिक न्याय की बात की गई है। किसकी? सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय की बात किसमें की गई है? राजनीतिक न्याय की बात की गई है आपका आर्टिकल 38 में। वहीं 37 याद रख लेना, 37 जो है, 37 ही बताता है कि डीपीएसपी क्या है, परिवर्तनीय है, परिवर्तनीय है, लेकिन सॉरी परिवर्तनीय है और क्या बोलेंगे, वाद योग्य नहीं है। क्या नहीं है? वाद योग्य नहीं है। ये कौन सा आर्टिकल बताता है? सैंतीस बताता है। आर्टिकल उनतालीस आपसे पूछे तो प्यारे दोस्त क्या कहोगे? समान कार्य के लिए समान वेतन। क्या होता है? समान कार्य के लिए, समान कार्य के लिए समान वेतन की बात की गई है। समान कार्य के लिए समान वेतन की बात की गई है। ऐसी कल की क्लास में हम इनको सबको शामिल करेंगे। जैसे आपसे मैं पूछूंगा, आप देखो ये वाली लाइन से क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं। समान कार्य के लिए वेतन, एक टीचर है, एक कौन है? एक टीचर है, वो मेल टीचर है, मेल टीचर है, और एक टीचर है जो फीमेल टीचर है। क्या है? एक फीमेल टीचर है और मेल टीचर क्या है? इसके पास एक एक्सपीरियंस है। क्या है? एक एक्सपीरियंस है इसके पास पढ़ाने का, अच्छा पढ़ाता है। एक फीमेल टीचर है जिसको पढ़ाना नहीं आता है। क्या बोलेंगे? पढ़ाना नहीं आता है। इसमें ऐसे कंपैरिजन ना करें, चाहे तो ये कंडीशन आप बदल सकते हैं। अब आप एक बात बताओ मुझे, मुझे एक बात आप लोग बताओ कि क्या दोनों की सैलरी बराबर होगी? दोनों की सैलरी क्या बराबर होगी? यस और नो, यस और नो, फटाफट से बोलें, जल्दी से बताएंगे। क्या कहेंगे? पढ़ाना आता है और नहीं आता, दोनों की सैलरी बराबर होगी नहीं होगी? बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं यस सैलरी बराबर होनी चाहिए। नहीं, तो उन्होंने क्या बोला? समान कार्य के लिए, समान प्रोफेशन के लिए नहीं, समान कार्य के लिए। कार्य का मतलब क्या हुआ? कार्य का मतलब प्रोफेशन, ये नहीं टीचर होने के लिए नहीं, नहीं पद के लिए नहीं बोला उन्होंने, उन्होंने बोला समान कार्य के लिए। मतलब ये मेहनत करता है तो ये मेहनत करता है, और ये आपको बताता है फिजिक्स की, फिजिक्स की थ्योरम समझा रहा है बहुत अच्छे से, आसान तरीके से।
लेकिन एक मैडम ऐसी है, मैडम फिजिक्स की थ्योरम को मतलब गोल गोल करके कुछ भी समझा दे रही है तुम्हें और तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है, तो वो क्या सैलरी बराबर हो जाएगी? नहीं। इसीलिए बोला कार्य अगर समान है, आठ घंटे की मजदूरी अगर व्यक्ति कर रहा है और आठ घंटे की मजदूरी अगर महिला कर रही है, दोनों सेम काम कर रहे हैं, तो उनका वेतन समान होना चाहिए, उसमें अंतर नहीं कर सकते हैं, उसमें कोई भी अंतर नहीं किया जा सकता है। किस अनुच्छेद में गरीबों को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान की बात की गई है? बोलो फटाफट से, क्या बोलेंगे? बोलेंगे फटाफट से, क्या कहेंगे? किस अनुच्छेद में गरीबों को मुफ्त कानूनी सहायता प्रदान की बात की गई है? अनुच्छेद उनतालीस अभी बताया मैंने आपको। अनुच्छेद उनतालीस में क्या होगा आपका, क्या बोलोगे? समान कार्य के लिए समान वेतन होता है। अनुच्छेद उनतालीस ए क्या बोलता है? समान न्याय, समान न्याय की बात करता है, समान न्याय व क्या बोलता है? निःशुल्क, निःशुल्क, निःशुल्क विधिक सहायता। निःशुल्क विधिक मतलब कानूनी सहायता जो मिलेगी वो निःशुल्क मिलेगी। कैसे? जैसे कि मान के चलो आपके ऊपर कोई मुकदमा हो गया, क्या हो गया? आपके ऊपर कोई मुकदमा हो गया और आपके पास पैसे नहीं है कि आप एक एडवोकेट को, एडवोकेट को हायर कर चुके हैं, तो आपका, आपकी हेल्प कौन करेगा? आपकी हेल्प कौन करेगा? तब गवर्नमेंट आपकी हेल्प करेगी और गवर्नमेंट की तरफ से आपको क्या मिलेगा? एक वकील मिलेगा जो आपका पक्ष रखेगा। जैसे बहुत सारे आतंकवादी होते हैं, जब देश में फंस जाते हैं तो आतंकवादियों को क्या है, वकील नहीं मिलता है कोई भी केस लड़ने के लिए, क्योंकि सबको पता अगर कोई आतंकवादी का केस लड़ेगा तो उसको जैसे ही वो सुनवाई से बाहर आएगा उसको कोई पकड़ लेगा, पकड़ लेगा, हाँ भी तो आतंकवादी का केस क्यों लड़ रहा है। तो इसीलिए क्या करते हैं, वो सरकार का उत्तरदायित्व बनता है कि सरकार क्या करती है, उनको फिर अपनी तरफ से क्या, सरकार क्या ये मतलब सरकार को देना ही होता है अपनी तरफ से सरकारी वकील वो क्या कराते हैं, प्रोवाइड करा देते हैं। नेक्स्ट, किस वाद में, किस मुकदमे में कहा गया कि निदेशक सिद्धांत एवं मूल अधिकारों के बीच किसी तरह के टकराव में मूल अधिकार प्रभावी होंगे? यानी मूल अधिकारों को क्या है, सर्वोच्च माना गया है। क्या बोलेंगे? मूल अधिकारों को क्या है, सर्वोच्च माना गया है। और किससे सर्वोच्च माना गया है, किससे सर्वोच्च माना गया है? रागिनी गुप्ता मैं बता चुका हूं, ध्यान से देखो बच्चे, लगातार कमेंट मत करो। मैंने बोला परिवर्तनीय है, इसका क्या बोला कि मैंने मैंने बोला परिवर्तनीय है। क्या बोला? परिवर्तनीय है, यानी कि उनको मैंने बताया एनफोर्स किया जा सकता है, वाद योग्य नहीं है। यहां बोलो फटाफट से। गोलकनाथ मामला, चंपाकम दोराई राजन मामला, तो चंपाईकम दोराईजन मामला था आपका 1951 का, इसमें कहा गया 1951 में। गोलकनाथ मामले, गोलकनाथ मामला हुआ उन्नीस सौ सड़सठ में, इसमें क्या कहा गया था? इसमें कहा गया था फंडामेंटल राइट्स में संशोधन नहीं होगा, संशोधन नहीं होगा। क्या बोला गया आपका? मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं होगा। ये पूछे जाते हैं। देखो आपसे अगर ये नहीं पूछा जाएगा तो ये जरूर पूछा जाता है गोलकनाथ मामला कब का है? उन्नीस सौ सड़सठ का है। कब का बोलोगे? उन्नीस का है। केशवानंद भारतीवाद 1973 का है, जो प्रस्तावना को लेकर था। मैं आपको समझा चुका था कि मूल ढांचे में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता है आपका प्रस्तावना में। मिनर्वा मिल्स मामला कब का है? 1980 का है। कब का है? 1980 का है। और इसमें क्या कहा गया था? इसमें कहा गया था एफआर और डीपीएसपी एक दूसरे के पूरक हैं। एफआर और डीपीएसपी क्या है? एक दूसरे के पूरक हैं। एफआर और डीपीएसपी क्या है? एक दूसरे के पूरक है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट आएंगे भैया, मिलान करो, मिलान करेंगे। मिलान है एरोनॉटिक्स, एस्ट्रोलॉजी, एस्ट्रोनॉमी या फिर एस्ट्रोफिजिक्स होगा, या फिर एस्ट्रोफिजिक्स होगा। तो एरोनॉटिक्स क्या होता है? खगोल भौतिक, वैमानिकी, खगोल खगोलिकी या फिर ज्योतिष विज्ञान होगा। तो एरोनॉटिक्स का मतलब हो गया वैमानिकी से। एस्ट्रोलॉजी होता है आपका ज्योतिष शास्त्र। एस्ट्रोनॉमी क्या होता है जी? एस्ट्रोनॉमी हो जाएगा हमारा क्या? खगोलिकी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एस्ट्रोनॉमी नहीं, एस्ट्रोनॉमी क्या हो जाएगा भाई हमारा? और क्या दे रखा? अच्छा, एस्ट्रोफिजिक्स भी दे रखा। एस्ट्रोफिजिक्स खगोल भौतिकी हो गया हमारा, एस्ट्रोनॉमी क्या हो गया? खगोलिकी हो गया। तो क्या बन जाएगा प्यारे दोस्त? दो दो चार तीन एक, दो चार तीन एक, विकल्प सी क्या हो जाता है हमारा? एकदम ठीक हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एकदम ठीक हो जाएगा। अब प्यारे दोस्त मुझे बताओ आप, एक्रोबोटिक्स में किसका अध्ययन होता है? किसमें? एक्रोबोटिक्स में किसका अध्ययन होता है? फटाफट से बताना, बहुत पूछे जाते हैं। एक्रोबोटिक्स हो गया आपका। आपसे पूछ लूं मैं, ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? ऑर्निथो ऑर्निथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाएगा? ऑर्निथोलॉजी हो गया। जैसे मैं आपसे कह सकता हूं ओरिनोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाएगा? ओरिनोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है यह आपको बताना है। और क्या ले सकते हैं इसमें? एंटोमोलॉजी ले सकते हैं। एंटोमोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है यह बताएंगे। एंटोमोलॉजी में किसका अध्ययन। और बताओ न्यूमिस्मेटिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? न्यूमिस्मेटिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? बोलो भाई फटाफट से, एकदम ठीक उत्तर आने चाहिए। अगर मैं बात करता हूं एक्रोबोटिक्स की, एक्रोबोटिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है पहले तो ये बताओ। एक्रोबोटिक्स में व्यायाम आदि का अध्ययन किया जाता है। किसका? व्यायाम आदि का अध्ययन किया जाता है। ऑर्निथोलॉजी में पक्षियों का अध्ययन किया जाता है, ठीक है। और ओरिनोलॉजी में किसका? स्वप्न का अध्ययन किया जाता है। एंटोमोलॉजी में किसका? कीट पतंगे, इंसेक्ट्स जो होते हैं, क्या कीट पतंगों का अध्ययन किया जाता है। न्यूमिस्मेटिक्स में सिक्कों का अध्ययन किया जाता है। किसका? सिक्कों का अध्ययन किया जाता है। जो पुराने सिक्के होते हैं उनका अध्ययन क्या कहलाता है? न्यूमिस्मेटिक्स कहलाता है। ठीक है, क्या बोला? एक्रोबैटिक्स किसका? व्यायाम का। ऑर्निथोलॉजी पक्षी के लिए, ओरिनोलॉजी स्वप्न के लिए, एंटोमोलॉजी कीट पतंगों के लिए, और न्यूमिस्मेटिक्स में किसका? सिक्कों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है, पृथ्वी का जियोइड आकार होता है।
अच्छा, पृथ्वी का आकार जियोइड को आप नाम क्या देंगे? जैसे हम बचपन से पढ़ते हैं पृथ्वी चपटी है, किसी ने बताया पृथ्वी अंडाकार है। पृथ्वी की जो आकृति है, हर चीज की जो शेप है उस शेप का एक नाम होता है। जैसे घन हो गया, घनाभ हो गया, बेलन हो गया, गोला हो गया आपका, इसी तरह हर चीज की एक आकृति होती है। तो पृथ्वी की आकृति कैसी है? जियोइड। तो ये लगभग एक आइडिया है, जियोइड के जैसी आकृति है, लेकिन क्या बोलते हैं पृथ्वी की आकृति जो है उसको आप लोग याद रख लेना बच्चे, लघुवक्ष गोलाभ है। क्या है? लघुवक्ष गोलाभ बोलते हैं इसको, ऑबलेट स्फ्राइड है। पृथ्वी की आकृति कैसी है? ऑबलेट स्फ्राइड है। ये बात एक तो याद रखनी है। और ये जियोइड आकार किसकी वजह से है? किसकी वजह से है? तो बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं बोथ ऑफ, नहीं जी आंसर गलत है, घूर्णन के कारण होती है। किसके कारण? घूर्णन। घूर्णन क्या होता है? लहटू देखा है घूमता हुआ, फिरकनी देखी है, तो अपने अक्ष पर घूमना, अपने अक्ष पर घूमना वो होता है प्यारे दोस्त घूर्णन। और घूर्णन की वजह से क्या होते हैं? दिन और रात होते हैं। क्या होते हैं? दिन और रात किसकी वजह से होते हैं? घूर्णन के कारण होते हैं। 24 घंटे का जो ये दिन है ये किसकी वजह से है? ये आपका किसकी वजह से? घूर्णन की वजह से है। चलो, परिक्रमण के कारण क्या होता है? ऋतु परिवर्तन होता है। किसके कारण? ऋतु परिवर्तन होता है। क्या सिर्फ भैया जी कारण उसका यही है परिक्रमण? नहीं, परिक्रमण के साथ में पृथ्वी का जो झुकाव है, क्या है? पृथ्वी का जो झुकाव है वो दोनों ही कारण किसके लिए हैं? ऋतु परिवर्तन के लिए कारण है। क्या बोलेंगे? ऋतु परिवर्तन के लिए कारण है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी बनाती है? निम्नलिखित में से कौन सी नदी है जो एस्चुरी बनाती है? आपने बार बार पढ़ा है डेल्टा बनाने वाली नदियां, और डेल्टा बनाने वाली नदियों में जैसे गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा जो सुंदरबन पश्चिम बंगाल में है वो सबसे बड़ा डेल्टा है। लेकिन पूछ रहा है कौन सी नदी एस्चुरी बनाती है, तो कौन सी नदी बनाती है? नर्मदा बनाती है। क्या बोलोगे? नर्मदा बनाती है। और साथ में कौन सी आपकी ताप्ती भी बनाती है, ताप्ती भी बनाती है। अगर दुनिया की नदियों में बात करें, हडसन नदी, ये जहां न्यूयॉर्क इसके किनारे बसा हुआ है, न्यूयॉर्क किसके किनारे बसा हुआ है? हडसन के किनारे बसा हुआ है। सीन नदी, सीन, सीन के किनारे कौन सा शहर है? पेरिस बसा हुआ है। तो ये क्या है आपका, ये नदियां क्या बनाती हैं? एस्चुरी बनाती हैं। तो देखो एस्चुरी क्या होता है, एस्चुरी समझो, अगर मैं भारत की बात कर रहा हूं तो यहां क्या है, भारत में इधर आपका क्या बोलोगे, बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी है। इधर क्या है, अरब सागर है। क्या है? अरब सागर। नर्मदा कहां गिरती है? खंबात की खाड़ी अरब सागर में गिरती है। नर्मदा कहां से? लगभग ऐसे बहते हुए अरब सागर में गिरती है। देखो जब आपकी गंगा जाती है, गंगा और प्लस में ब्रह्मपुत्र, ये दोनों क्या बनाती हैं? ये दोनों बनाती हैं डेल्टा। क्या बनाती हैं? डेल्टा बनाती हैं। डेल्टा का मतलब क्या है? मैथ का डेल्टा। मैथ का डेल्टा कैसा होता है? ऐसा होता है। तो जब नदियां पानी में गिरने से पहले, यानी कि कहां आपका समुद्र में गिरने से पहले ऐसे अलग अलग हिस्सों में बंट जाती हैं और तब बनाती हैं, इसको क्या बोलते हैं? डेल्टा कहते हैं। डेल्टा जैसी आकृति बनती है। एस्चुरी कैसी आकृति होती है? एस्चुरी को समझो।
एस्चुरी क्या होती है देखो ध्यान से, ये नर्मदा नदी है जो ब्लू कलर से आपको दिख रही है यहाँ, ये क्या है, नर्मदा आ रही है। नर्मदा में इधर से आके आपका जो ओरसंग सब बेसिन का पानी है ये आकर के मिला। तो यानी कि हम क्या कह सकते हैं भैया, हम क्या कह सकते हैं, जो एस्चुरी होता है, एस्चुरी इसका मतलब क्या होता है, एस्चुरी का मतलब होता है, देखो गिरी कहाँ है, समुद्र में गिरी है। समुद्र में गिरने से पहले क्या था, कई कई नदियों का पानी जब आकर के मिल जाता है तो एक प्लस नदी, क्या बोलते हैं, एक प्लस नदी या झरने का पानी, या झरने का पानी समुद्र में, समुद्र में गिरने से पहले मिल जाए, समुद्र में गिरने से पहले, गिरने से पहले मिल जाए, क्या बोलोगे, गिरने से पहले मिल जाए तो उसको क्या कहते हैं, और इकट्ठा गिरे फिर आकर के, यहां देखो ये आपका क्या बोलते हैं, खंबात की खाड़ी में गिरती है नर्मदा नदी इधर, तो इसको क्या बोलते हैं, एस्चुरी। यानी कि हम कह सकते हैं बटना जो है पानी का वो तो डेल्टा हो गया, और डेल्टा क्या, डेल्टा का उल्टा, उल्टा पहले मिलकर के आगे बढ़ना, ये एस्चुरी हो गया। बोलो समझ में आया? अगले प्रश्न पर बढ़ेंगे, अगले प्रश्न पर आएंगे प्यारे दोस्त फटाफट से। क्या कहेंगे, नर्मदा नदी पर कौन सा बांध नहीं है? कौन सा बांध है जो नर्मदा नदी पर प्यारे दोस्त नहीं है? बरगी बांध क्या नर्मदा नदी पर है? इंदिरा, इंदिरा नहर बांध जो है आपका, क्या बोलोगे, इंदिरा बांध ही कर लेना इसको, इंदिरा बांध। सरदार सरोवर बांध या गांधी सागर बांध, या गांधी सागर बांध कौन सा नहीं है? बरगी कह रहे हैं, बरगी नर्मदा नदी पर ही है। क्या बोलोगे, बरगी भैया जी नर्मदा नदी पर ही है। इंदिरा नहर जो इंदिरा बांध है, ये इंदिरा बांध आपका बोलोगे कहां पर है, तो हम कहेंगे जी इंदिरा बांध भी कहां पर, नर्मदा नदी पर है, नर्मदा नदी पर है, ठीक है। और सरदार सरोवर बांध कहां है, ये भी नर्मदा नदी पर है। किस पर है, नर्मदा नदी पर है। गांधी सागर बांध किस नदी पर है, ये चंबल नदी पर है, एमपी में। कहां, चंबल नदी पर है, एमपी में। सरदार सरोवर बांध नर्मदा नदी पर गुजरात में, कहां, गुजरात में। इंदिरा बांध कहां, नर्मदा पर है, मध्य प्रदेश में। बरगी बांध नर्मदा पर मध्य प्रदेश में स्थित है। क्या बोलोगे, गांधी सागर बांध किस नदी पर है, क्या बोलेंगे, चंबल नदी पर स्थित है। नेक्स्ट अगले पर आ जाओ। नेशनल वुड फॉसिल पार्क कहां पर स्थित है? नेशनल वुड फॉसिल पार्क, और एक पूछता है फॉसिल पार्क कहां पर स्थित है, दोनों क्वेश्चन बनते हैं। फॉसिल पार्क किस भारतीय राज्य में है? नेशनल वुड फॉसिल पार्क कहां है आपका? ये राजस्थान के जैसलमेर में है। कहां है? राजस्थान के जैसलमेर में स्थित है। बहुत गजब भाई, अंकित शुक्ला, दिलीप कुमार एकदम सही उत्तर देते हुए, बहुत बढ़िया भाई।
बहुत शानदार, वेरी गुड। चलो नेक्स्ट है, आगे आएंगे फॉसिल पार्क। फॉसिल पार्क कहाँ है? ये आपका मध्य प्रदेश में स्थित है। एक बताओ एमपी के लिखो, एमपी के, एमपी के राष्ट्रीय उद्यान, किसके? मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान की अगर बात करते हैं, एक तो मैंने अभी बताया आपको, क्या बोलोगे? फॉसिल है। क्या है? फॉसिल है। और एक क्या होता है आपका बांधवगढ़ कहाँ है? क्या बोलोगे? बांधवगढ़ कहाँ है? यहीं स्थित है। पेच कहाँ स्थित है? यहीं स्थित है पेच। पन्ना, पन्ना टाइगर रिजर्व कहाँ है? यहीं स्थित है आपका। माधव, माधव कहाँ आएगा? यहीं आएगा। कान्हा जी नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? यहीं स्थित है। ठीक है भैया, एक आता है आपका फॉसिल में कौन सा बोला मैंने? फॉसिल जीवाश्म होता है। फॉसिल कौन सा है? वो तो वुड फॉसिल था जो राजस्थान में है। यह है फॉसिल जीवाश्म, कहां स्थित है? आपका मध्य प्रदेश में स्थित है। ऐसी प्यारे दोस्त आप मुझे महाराष्ट्र के याद रख लेना, आगे कभी भी पूछूं आपको पता होना चाहिए। क्या बोलोगे? बोरीवली, बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान कहां है? तनसा राष्ट्रीय उद्यान कहां है? या आपसे पूछूं मैं गुग्गामल, गुग्गामल राष्ट्रीय उद्यान कहां है? महाराष्ट्र में स्थित है। मैं आपसे पूछूं कर्नाटक के, तो कर्नाटक में कौन कौन से हैं? बन्नेरघट्टा, क्या बोलोगे? बन्नेरघट्टा है आपका, बांदीपुर है, बांदीपुर, नागरहोल है, क्या बोलोगे? नागरहोल है। और क्या है आपका? अंसी है और कुद्रेमुख है। कौन सा है? कुद्रेमुख। कुद्रेमुख राष्ट्रीय पार्क कहाँ है? कर्नाटक में। बोलो भाई मध्य प्रदेश के क्या हो गए? माधव हो गया, बाधव हो गया, पेच हो गया, कान्हा हो गया, फौजिल जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान हो गया, ठीक है, पेच हो गया, पन्ना टाइगर रिजर्व हो गया। महाराष्ट्र की बात करें बोरीवली हो गया, तनसा हो गया, गुग्गामल हो गया। और आपसे बात करें कर्नाटक की तो क्या बोलोगे? नागरहोल हो गया, बांदीपुर हो गया जी आपका, बन्नेरघट्टा हो गया, अंसी हो गया और कुद्रेमुख हो गया। ये सारे आपको पता होने चाहिए, ठीक है। क्या बोलोगे? टाइगर स्टेट किसको कहा जाता है? क्या बोलोगे? टाइगर स्टेट किसको कहा जाता है? एमपी को कहा जाता है। किसको? मध्य प्रदेश को कहा जाता है। आपसे पूछे प्यारे दोस्त वर्तमान में कितने टाइगर, टाइगर रिजर्व भारत में हैं? वर्तमान में टाइगर रिजर्व, एक एक बच्चे का आंसर चाहता हूं इस पर, क्योंकि ये मैं आपको पढ़ा चुका हूं स्टेटिक जीके में। वर्तमान में टाइगर रिजर्व की संख्या भारत में कितनी है? 53, 53, 53। बहुत बढ़िया भाई, गजब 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 गजब। कौन सा? तिरपन टाइगर रिजर्व वर्तमान में भारत में स्थित है। आ जाओ भाई फिजिक्स के क्वेश्चंस पर। पहला देखो, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के प्रश्नों से कभी मत बचना प्यारे दोस्त, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कभी मत बचना, इनसे भिड़ना हमेशा, बहुत आसान होते हैं। जब दो किलोग्राम मास वाले द्रव्यमान पर पांच न्यूटन का भार, तो दो किलोग्राम द्रव्यमान, तो द्रव्यमान किसमें होता है? एम इक्वल टू मास होता है, तो मास एम की वैल्यू कितनी दे रखी है? दो केजी दे रखी है, ठीक है। पांच न्यूटन का बल, बल कितना है? पांच न्यूटन का, तो बल को क्या कहते हैं? फोर्स कहते हैं। फोर्स, बल कितना हो गया आपका? पांच न्यूटन हो गया। और पूछ रहा है उसमें उत्पन्न होने वाला त्वरण एक्सेलरेशन कितना होगा, नहीं पता। मैंने बता रखा बल सबसे ज्यादा किसमें होता है? मां में होता है।
बोलो दुनिया में सबसे ताकतवर कौन होती है? तो बोलो मां होती है। दुनिया में सबसे ताकतवर कौन? मां। हमें चाहिए ए की वैल्यू, तो ए की वैल्यू तो नहीं, लेकिन एफ की वैल्यू तो है पांच न्यूटन, और एम की वैल्यू कितनी है? टू के जी। तो दो को इधर लाओगे तो क्या आ जाएगा? दो के जी आ जाएगा भैया, नहीं आएगा? बोलो न्यूटन आ गया आपका और प्रति किलोग्राम, तो ए की वैल्यू आ गई। अब यहां से इसको काटोगे तो ढाई, ढाई क्या बोलोगे? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। आप कहेंगे भैया ये तो क्या है, किलोग्राम में आ रहा था एफ, और ये क्या हो गया, मास आ गया आपका किसमें, तो वो एम इंटू जी में कन्वर्ट आप उसको करेंगे, न्यूटन को बाहर को किसमें, एम इंटू जी में करेंगे। और त्वरण का मात्रक, भाई ये न्यूटन है, ये किलोग्राम है, तो न्यूटन का मात्रक क्या होगा? डब्लू, जो न्यूटन होता वो था एम इंटू जी, ऊपर नीचे भी एम, एम से एम कैंसिल, जी का, जी का मात्रक क्या बचा? त्वरण, त्वरण का मात्रक क्या होता? मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। बात खत्म, समझे? नेक्स्ट अगले पर आ जाओ। किसी वस्तु के द्रव्यमान का मापन किसका मापन कहलाता है? भाई किसी वस्तु में उपस्थित पदार्थ की मात्रा को जब आप नापते हैं तो वो द्रव्यमान होती है, मास होती है। अभी पीछे ही शायद दो सेट पहले ही कराया था क्वेश्चन। तो ये जो मास होता है, इस मास को आप माप रहे हैं तो क्या बोलेंगे इसको? त्वरण का मापन जड़त्व का इनर्शिया बोलेंगे, एक्सेलरेशन का मापन या संवेग होता है या गति होती है। तो देखो गति को तो गति किस पर डिपेंड करती है, चाल बराबर क्या होता है? बोलो चाल बराबर क्या होता है? दूरी बराबर चाल बटे समय। चाल बराबर क्या होगा? दूरी बराबर क्या होता है? चाल बटे समय होता है, नहीं होता? बोलो दूरी का फॉर इसका सॉरी चाल का फॉर्मूला बताओ पहले मुझे, स्पीड का फॉर्मूला बताओ भैया, स्पीड क्या होता है आपका, बोलो फटाफट से। चाल बराबर बहुत गजब बहुत शानदार भैया जी, दूरी बटे समय होता है। क्या होता है? दूरी बटे समय होता है। तो ये क्या इसमें कहीं भी देखो क्या मापन हो रहा है दूरी बटे समय में? नहीं हो रहा जी। आप कहोगे संवेग P equals to M V होता है, तो इसमें क्या सिर्फ द्रव्यमान की बात होती है? नहीं, द्रव्यमान और वेग का गुणनफल कहलाता है संवेग, और किसी वस्तु के द्रव्यमान का मापन कहलाता है जड़त्व। क्या कहलाता है? जड़त्व। वो अपनी स्थिति को कितना बनाए रखना चाहती है। किसी वस्तु का द्रव्यमान क्या है? पांच किलोग्राम है, तो आपको उसको हटाने के लिए फोर्स ज्यादा लगाना पड़ेगा। तो वो किसकी वैल्यू दर्शाता है? वो हमेशा इनर्शिया की वैल्यू दर्शाता है। जैसे इस पेन में कुछ तो ताकत होगी ना, अगर ये पेन ऐसे रखा हुआ है, इस पेन को उठाने के लिए मुझे इससे ज्यादा ताकत लगानी होगी, यानी कि ये पेन क्यों रखा हुआ था? जड़त्व के कारण। तो एम क्या है? वो जड़त्व की माप है। बोलो भाई, एक राइफल से गोली चलाई गई, यदि राइफल बिना किसी रोक के पीछे की ओर आती है तो राइफल की गतिज ऊर्जा क्या होगी? पहले सोच लेना, गोली भारी या बंदूक भारी? तो क्या बोलोगे? बंदूक भारी होगी जी, बंदूक ज्यादा हो भारी होगी तो बंदूक में क्या होएगा? गतिज ऊर्जा, मतलब बंदूक इतनी तेजी से पीछे थोड़ी चली जाएगी, गोली ज्यादा तेज जाएगी, और गोली ज्यादा तेज जाएगी तो गोली की गतिज ऊर्जा से हमेशा कम होगी राइफल की गतिज ऊर्जा। क्या बोल रहा है? गतिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है? क्या बोलोगे? गतिज ऊर्जा।
क्या कहा उसने? गतिज ऊर्जा। और गतिज ऊर्जा को प्यारे दोस्त हम क्या बोलते हैं? काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं। के ई, के ई बराबर होता है हाफ एम वी स्क्वायर। अब सुनना मेरी बात का, तो गतिज ऊर्जा हमेशा किसमें होगी? चलती चीजों में होती है। किसमें होती है? चलती चीजों में होती है। तो एक एक उदाहरण लिख दो, एक एक उदाहरण लिख दो। जैसे मैंने लिखा बहती हवा में कौन सी ऊर्जा होगी? बहती हवा में गतिज ऊर्जा होगी। मैंने बोला बहते पानी में कौन सी ऊर्जा होगी? आप कहेंगे जी भैया जी गतिज ऊर्जा होगी। मैं कह दूं लहराते बालों में कौन सी ऊर्जा होगी? लहराते बालों में, तो वो भी तो गति कर रहे हैं <laughs> लहराते बाल भी तो गति कर रहे, उनमें कौन सी ऊर्जा हो जाएगी? तो गतिज ऊर्जा हो जाएगी। वहीं स्थितिज ऊर्जा की जब बात करते हैं बच्चे, वो उसकी स्थिति के कारण होती है। क्या? स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है? U बराबर एम जी एच होता है। ये क्या होती है? जैसे बांध का पानी है, बांध का पानी क्या है? रुका हुआ पानी है। मैं बोल दूं गिलास में रखे पानी में, गिलास में स्थायी स्थिर रखे गिलास में, कैसा गिलास चल नहीं रहा गाड़ी के साथ में, गिलास के पानी में कैसी ऊर्जा है, गिलास के पानी में ऊर्जा कैसी हो जाएगी? तो क्या कहेंगे भैया इसमें हो जाएगी स्थितिज ऊर्जा। क्या बोलोगे? मुझे बताओ एक बार, कोई किसी की तरफ आंख मार रहा है तो ये जो आंख मार रहा है इसमें कौन सी ऊर्जा हो जाएगी? तो क्या कहेंगे? फटाफट कमेंट सेक्शन में बोल दो। आप कहेंगे भैया गतिज ऊर्जा हो जाएगी। क्यों? फड़फड़ाती आंख हो, ठीक है, इनमें क्या होती है आपकी गतिज ऊर्जा हमेशा होगी, काइनेटिक एनर्जी होगी। ये कह रहा नहीं पता, बोलो कोई दिक्कत नहीं। समुद्री जल में ध्वनि की गति कितनी होती है? साउंड की स्पीड समुद्री जल में कितनी होती है? बोलो 1948 मीटर प्रति सेकंड, 1351 मीटर प्रति सेकंड, 1531 मीटर प्रति सेकंड या 1498 मीटर प्रति सेकंड। तो क्या आंसर आएगा भैया? आपका आंसर आना चाहिए 1531 मीटर प्रति सेकंड। 1498 वाले सारे गलत हैं, आज के बाद गलत मत करना। सुनो, अगर मैं बात करता हूं दुहनी की चाल की, किसकी बात करता हूं? दुहनी की चाल कितनी होती है? तो आप कहेंगे भैया 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। कोई दिक्कत नहीं इस बात में, ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है, इस बात में किसी को कोई दिक्कत नहीं। दिक्कत जी मैं आपसे पूछूं ध्वनि का, ध्वनि का कान पर प्रभाव कितनी देर रहता है? कान पर प्रभाव कितनी देर रहता है? तो बोलोगे 0.1 सेकंड रहता है, जिसको हम कह सकते हैं 1/10 सेकंड, यानी सेकंड के 10वें हिस्से तक कान पर प्रभाव रहता है। यह ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड किसने बताई थी? लाप्लास ने बताई थी। किसने बताई थी?
लाप्लास जो वैज्ञानिक था उसने बताई थी ध्वनि की चाल 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। मुझे बताओ चंद्रमा पर मैं तुम्हें आवाज दूं और मैं चंद्रमा पर आवाज मारूं स्वीटी, तो स्वीटी सुन लेगी या नहीं सुन लेगी? चंद्रमा पर ध्वनि एक दूसरे को सुनाई देगी या नहीं? तो आप कहेंगे भैया जी नो, नहीं सुनाई देगी। क्यों नहीं सुनाई देगी? क्योंकि चंद्रमा पर क्या है, वायुमंडल नहीं है। तो आपने कहा कि भैया अच्छा ध्वनि को चलने के लिए वायुमंडल की जरूरत होती है, हाँ। तो क्या बोलोगे? प्रश्न पूछा जाता है ध्वनि की निर्वात में चाल। निर्वात मतलब बिना वात, जहां वायुमंडल नहीं है, तो वायुमंडल में तो क्या कहोगे भैया जाएगी ही नहीं। तो निर्वात में चाल कितनी हो जाती है इसकी? शून्य हो जाती है। इतनी बात समझे। अब निर्वात में तो चल नहीं सकती, तो इसको चलने के लिए मीडियम चाहिए। तो मीडियम में क्या आता है? तो ध्वनि की चाल का प्रश्न यहां से बनता है। ध्वनि की चाल सबसे ज्यादा किसमें होती है? क्या बोलोगे? ठोस में, सॉलिड में सबसे ज्यादा, उसके बाद लिक्विड में और उसके बाद गैस में होती है। ध्वनि की चाल सबसे ज्यादा किसमें होती है? सबसे ज्यादा किसमें होती है? क्या बोलोगे? सबसे ज्यादा भैया जी आपकी ठोस में, फिर द्रव में और फिर गैस में होती है। अगर मैं पूछूं ठोस में भी किसमें सबसे ज्यादा होती है, अब देखूंगा होशियार कौन है। बताओ भाई, बोलो ठोस में भी सबसे ज्यादा किसमें होती है? तो बोलोगे एल्यूमिनियम में होती है। बहुत सारे बच्चे इसका आंसर स्टील देंगे, मुझे पता है। एल्यूमिनियम में होती है, 6420 मीटर प्रति सेकंड होती है। कितनी होती है? 6420। स्टील वाले सब जगह गलत दिया हुआ है वो, तो 6420 मीटर प्रति सेकंड होती है। किसमें? एल्यूमिनियम में होती है। एल्यूमिनियम के बाद भी नहीं होता स्टील, तो फिर आता निकल। निकल में कितनी होती है? 6040 मीटर प्रति सेकंड होती है। तब आता है आपका स्टील, स्टील में होती है 5960 मीटर प्रति सेकंड होती है। और फिर आपका स्टील के बाद में लोहा इसके बराबर है, लोहा हो गया। लोहे के बाद में आता फिर आपका पीतल, क्या आता है? पीतल आता है। ठीक है। अब जिन बच्चों ने आंसर दिया था चौदह सौ अट्ठानवे, वो सुनो, वो सुनो। फिर आती है बात किसकी भैया? द्रव की बात आती है। ठोस के बाद में किसका नंबर आता है? आपका द्रव का नंबर आता है। द्रव में सबसे ज्यादा किसमें होती है? समुद्री जल में होती है, जो हमारा क्वेश्चन था। और समुद्री जल में मैंने आपको बताई 1531 मीटर प्रति सेकंड होती है। लेकिन अगर पूछ ले डाइल्यूट वाटर में, सी वाटर नहीं पूछ रहा, कह रहा आसूत जल, डाइल्यूट वाटर में कितनी होती है, तब चौदह सौ अट्ठानवे आंसर आपको देना प्यारे दोस्त होगा। किस गैस में ध्वनि की चाल सबसे ज्यादा होती है? तो बोलना हाइड्रोजन में सबसे ज्यादा होती है। और हाइड्रोजन में स्पीड कितनी होती है? बारह सौ चौरासी मीटर प्रति सेकंड होती है। दूसरे नंबर पर किसमें होती है? हीलियम में होती है, और हीलियम में नौ सौ सतासी होती है। कितनी होती है? सतासी होती है।
बोलो भाई, तो सबसे ज्यादा देखो किसमें हुई? ठोस में चौसठ सौ, फिर किसमें हुई? द्रव में पंद्रह सौ इकतीस, सबसे ज्यादा समुद्री जल में, और गैस में सबसे ज्यादा किसमें चलती है? हाइड्रोजन में चलती है। किसमें बोलोगे? हाइड्रोजन में सबसे ज्यादा होती है। कोई दिक्कत? बहुत बढ़िया। साउंड की स्पीड एक बच्चा कह रहा है तीन सौ तैंतालीस मीटर प्रति सेकंड होती है। अब जनसंख्या घनत्व की शकल के बच्चे आ जाओ भाई। फुलरिन में कार्बन परमाणु कितने होते हैं? फुलरिन में तेरे घर की खेती है। <laughs> फुलरिन में कार्बन परमाणु कितने होते हैं? अड़तालीस, साठ, चार या फिर बत्तीस होते हैं। फुलरिन में कितने कार्बन के परमाणु होते हैं? बोलो फटाफट से। कोई कोई बच्चा अपना नाम लिया जाए इसलिए उल्टा सीधा लिख देता है, इसलिए मैं नाम लेके बोलता ही नहीं, मैं कहता हूं एक बच्चा तो वो समझ गया कौन है। हाईलाइट होना चाह रहे हो तो फुलरिन में कार्बन के कितने परमाणु होते हैं? अड़तालीस, साठ, चार या बत्तीस होते हैं। तो क्या बोलोगे? साठ होते हैं। अच्छा बोलो, कार्बन के कुल कितने अपररूप होते हैं? कार्बन के अपररूप कितने होते हैं? एलोट्रोप्स कितने होते हैं? तो कार्बन के अपररूप कितने बोलोगे? कार्बन के अपररूप होते हैं भैया जी चार। कितने होते हैं? कार्बन के अपररूप होते हैं चार। कितने होते हैं कार्बन के अपररूप? चार होते हैं। चार में नंबर एक कौन सा हो गया आपका? बोलोगे कौन सा हो गया आपका? ग्रेफाइट हो गया। क्या हो गया? ग्रेफाइट हो गया, फुलरिन हो गया, हीरा हो गया, और इसी में होता है आपका ग्रेफीन। क्या होता है? ग्रेफीन होता है। कौन सा होता है? ग्रेफीन होता है। ठीक है, कोई दिक्कत भाई? संरचना देख रहे होगे आप लोगों को दिख रही होगी। ग्रेफाइट, फुलरिन, और फुलरिन से पूछा फुलरिन कहां, कैसे, कितने कार्बन के परमाणु होते हैं उसमें? ये देखो ध्यान से, ये कितने हैं? टोटल साठ परमाणु होंगे फुलरिन में। कितने होते हैं? साठ होते हैं। अब मैं कुछ क्वेश्चन पूछने जा रहा हूं आप लोगों से, ध्यान से सुनना। जो डायमंड है, हीरा है, हीरा भैया बहुत चमकदार होता है, तो हीरे के हीरे के जो ये कार्बन के परमाणु होते हैं डायमंड में, ये देखो कार्बन के परमाणु, इनके बीच में एंगल कितने डिग्री का होता है? बोलो फटाफट से, एंगल डायमंड में कितने डिग्री का होता है? बहुत बार पूछा गया है, एक सौ नौ डिग्री और अट्ठाईस मिनट का होता है। एक सौ नौ डिग्री और अट्ठाईस मिनट का एंगल इनके बीच में होता है। आपसे पूछे ग्रेफाइट के अणुओं के बीच एंगल कितने का होता है? एक सौ बीस डिग्री का होता है। रेलवे में बहुत पूछे जाते हैं। कितने का होता है? एक सौ बीस डिग्री का होता है ग्रेफाइट में। और ग्रेफाइट का इस्तेमाल हम कहां करते हैं? सबसे इंपॉर्टेंट बात, स्नेहक के रूप में। किसमें? स्नेहक क्या होता है? ल्यूब्रिकेंट बोलते हैं। जो ग्रीस देखिए आपने, ग्रीस यंत्रों में लगाते हैं, साइकिल की चैन में आपने कभी लगाई हो ग्रीस, मोबिल ऑयल, ये क्या है? ये स्नेहक है। क्या है ये? स्नेहक है। ग्रेफाइट हो गया आपका। ऐसे ही बच्चे आपसे पूछता है फुलरिन, कार्बन का कौन सा कौन सा अपररूप है जो फुटबॉल की जैसी आकृति का होता है? तो फुटबॉल के जैसी आकृति किसकी होती है? फुटबॉल की जैसी आकृति होती है आपकी फुलरिन की होती है। किसकी होती है? फुलरिन की होती है। और यह देखो ग्रेफाइट को अगर मैं बोलूं और कहां इस्तेमाल कर सकते हैं, पेंसिल में इस्तेमाल कर सकते हैं। किसमें? पेंसिल में इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कच्ची पेंसिल है। क्या बोलोगे? कच्ची पेंसिल में। अब आया आपका ग्रेफीन। पहले तो पूछेगा ग्रेफीन किस किस से मिलकर के बनता है, ग्रेफाइट प्लस फुलरिन से। क्या बोलोगे? ग्रेफाइट प्लस फुलरिन से मिलकर के ग्रेफीन बनता है। और ग्रेफीन का भैया जी उपयोग कहां होता है? मोबाइल की टच स्क्रीन बनाने में। किसमें? मोबाइल की टच स्क्रीन बनाने में। कौन सा, क्या पूछेगा, मोबाइल की टच स्क्रीन बनाने में कौन सा कार्बन का अपररूप प्रयोग होता है? अरे अब कुछ सोचेंगे भैया हीरे की बना देता तो बढ़िया नहीं रहता, तोड़ ताड़ के उसको बेच देते, तो पैसे भी तो ऐसे ही रखता फिर उसके। मोबाइल की टच स्क्रीन बनाने में आपसे पूछे रॉकेट लेयर बनाने में, रॉकेट लेयर बनाने में ऊपर वाली किसका इस्तेमाल होता है? ग्रेफीन का इस्तेमाल होता है। बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में बहुत मजबूत होता है ग्रेफीन, कभी ऐसे ही समझ रहे हो। बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में किसका इस्तेमाल होता है? वो इस्तेमाल होता है आपका ग्रेफीन का। ठीक है, आपसे पूछ लेगा आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल, आर्टिफिशियल मसल बनाने में किसका इस्तेमाल होता है? मसल बोले तो मांसपेशी। कृत्रिम मांसपेशी बनाने में कार्बन का कौन सा अपररूप प्रयोग होता है? तो क्या बोलोगे, कौन सा होता है? ग्रेफीन होता है। नेक्स्ट, सीएओ का सूत्र इकाई द्रव्यमान कितना है? सीएओ का जो आपका भैया क्या पूछ रहा है, मास नहीं मोलर, मोलर पूछ रहा है आपसे, कितना होगा इसका? सीएओ कैल्शियम ऑक्साइड। अब आ गई ना नानी याद। तो प्यारे दोस्त आपको परमाणु क्रमांक याद होने चाहिए हमेशा, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, इस तरह से आप सारे याद रखो। सारे याद रखोगे तो आपको पता चलेगा कैल्शियम कितने पर आता है, 20 पर। ऑक्सीजन कितने पर आता है आपका, 8 पर आता है। 20 और 8 28 हो गए, नहीं, मोलर हमेशा दोगुना होता है। क्या होता है? 20 दूनी कितने हो गए, 40 हो गए, और 8 दूनी कितने हो गए, 8 दूनी कितने हो गए, 16 हो गए। 40 और 16 क्या हो जाएगा, 56 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 40 और 16 क्या हो जाएगा, 56 हो जाएगा। 46 वालों मान जाओ। MgCO3 का बताओ निकाल करके फटाफट से, अपनी कॉपी पर प्रैक्टिस करो। MgCO3 का बताना है, बोलो फटाफट से। MgCO3, तो मैग्नीशियम क्या बोलोगे, 12 हो गया, एक ही तो अणु है मैग्नीशियम का, तो 12 गुणा 2 हो गया। कार्बन का भी अकेला अणु है, कार्बन कितना होता है भैया, 6 पर होता है, 6 गुणा 2, भाई carbon, hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon 6 पर तो होता है कार्बन। ओ कितने पर होता है, ऑक्सीजन 8 पर, लेकिन ऑक्सीजन के कितने अणु है, 8 तिया 24 है इसकी वैल्यू। देखो इसमें कितना अणु था ऑक्सीजन का, सिर्फ एक था, उसमें गुणा 2 करी थी। इस बार 3 है तो 8 तिया 24 तो यही हो गया, और 24 में फिर गुणा होगी किसकी, 24 में फिर गुणा होगी किसकी, 2 की। तो क्या बोलोगे, 12 दूनी 24, 12 और 48, 48 12 60 और 20 84, जिन किसी का भी आया है उनका ठीक आया होगा। गजब गजब गजब, चौरासी चौरासी चौरासी, भाई धुआं उठा दिया धुआं।
लोहे के पाइपों को जंग से बचाने के लिए अक्सर उन पर जस्ते की एक परत चढ़ा दी जाती है। किसकी? जस्ते की एक परत चढ़ा दी जाती है। यह प्रक्रिया क्या कहलाती है? यह प्रक्रिया क्या कहलाती है बता दो भैया। इस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे जब हम क्या कर दे जाते हैं, रस्टिंग कर देते हैं। किसकी, किसकी बोल रहा है? जस्ते की। जस्ता बोले तो जिंक को कहते हैं, जिंक को कहते हैं। तो भैया विद्युत लेपन बोल दूं, कभी मत कह देना। विद्युत लेपन में कोटिंग होती है कॉपर और निकिल की। किसकी होती है? कॉपर की होगी या फिर निकिल की होती है। अनिलीकरण में क्या होता है? कांच को ठंडा करना। जो कांच क्या है? कांच एक अशीतित द्रव है, गर्म होता है, तो कांच को ठंडा करना क्या कहलाता है? आपका अनिलीकरण कहलाता है। जस्तीकरण में क्या होता है आपका, क्या बोलोगे, गैल्वेनाइजेशन में। कई बार इसका नाम हिंदी में नहीं लिख के देता है बच्चे, हिंदी में नहीं लिख के देगा जस्तीकरण, लिख के देता है गैल्वेनाइजेशन। ये वल्केनाइजेशन होता है। वल्केनाइजेशन बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें क्या मिलाया जाता है आपका? वल्केनाइजेशन के लिए सल्फर मिलाया जाता है। क्या मिलाया जाता है? सल्फर मिलाया जाता है। आपने जहाजों के, जहाज का सभी टायर देखे होंगे, टायर किस रंग के होते हैं बोलो फटाफट से, टायर किस कलर के होते हैं? टायर कलर किस कलर के होते हैं? तो बोले ब्लैक कलर के होते हैं। लेकिन जो छोटे बच्चों की साइकिल होती है वो नीली पीली या हरे पीले टायर की भी होती है। तो टायर ब्लैक क्यों होते हैं? क्योंकि जो आपका नेचुरल रबड़ आया, नेचुरल रबड़ जो आया यानी प्राकृतिक रबड़ जो आता है, उस नेचुरल रबड़ में जब सल्फर मिलाया जाता है तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं वल्किनाइजेशन। क्या बोलते हैं? वल्किनाइजेशन बोलते हैं। और वल्किनाइजेशन में की वजह से क्या होता है? टायर का रंग क्या हो जाता है? काला टायर हो जाता है। कैसा हो जाता है? मैक्सिमम टायर कैसे होंगे? काले होंगे। और वो जो लाल पीले होते हैं वो मजबूत नहीं होते, वो वल्कनाइज्ड रबड़ नहीं होती है, वल्कनाइज्ड रबड़ नहीं होती, वो सिंथेटिक टायर होते हैं। बोलो फटाफट से। आकांक्षा सिंह एकदम सही आंसर देते हुए, शिवम वर्मा, दिलीप कुमार बहुत बढ़िया, सतीश कुमार जाट रेजिमेंट, जीटी गज्जू ठाकुर बहुत बढ़िया भाई, शानदार बच्चे। ऑस्टियोलॉजी का अध्ययन है। ऑस्टियोलॉजी किसका अध्ययन है? कोशिका संरचना का अध्ययन है, आंखों का अध्ययन है, नाक का अध्ययन है, या बोलो भाई अस्थियों का अध्ययन है। तो कोशिका संरचना, इसका अध्ययन क्या कहलाता है आपका? साइटोलॉजी कहलाता है। क्या कहलाता है? साइटोलॉजी कहलाता है, ठीक है। और आंखों का अध्ययन किसमें होता है? ऑप्थेल्मोलॉजी में होता है। ऑप्थेल्मोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? वो होता है आपका आंखों का अध्ययन, ऑप्थेल्मोलॉजी। जैसे कल मैंने बताया था ना, आंखों के डॉक्टर को क्या कहते हैं? आंखों के डॉक्टर को भैया जी ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट बोलते हैं। जैसे मैं बोलूं नाक का क्या होता है? नाक का होता है ऑटो, ऑटो रीनो, क्या बोलेंगे? ऑटो या तो रिंग नहीं, मेरे दिमाग से निकल रहा है अभी। ऑटो रिंगो नहीं होता, ऑटो लिंगेरो ऐसा कुछ होता, देखना इसको, बताना एक बार। ऑटो लिंगोरो क्या होता है? ऑटो लिंगेरो, लिंगेरोलॉजी होता है, लगभग यही है भैया, ऑटो लिंगेरोलॉजी। और बाकी मैं देख लूंगा इसको, देख लेना इसको, आप लोग बता दो देख करके, ठीक है। अस्थियों का अध्ययन क्या होता है? ये ऑस्टियोलॉजी में किया जाता है। किसमें किया जाता है? ऑस्टियोलॉजी में किया जाता है। मुझे आप लोग बताओ एग्रोस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? एग्रोस्टोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है ये भी बताएंगे। एग्रोस्टोलॉजी में आप लोग मुझे बताओ ऑर्थोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? एक शब्द आता ऑर्थोपोडिस्ट, हड्डी रोग विशेषज्ञ। हरपेटोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? हरपेटोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? इक्थियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? किसमें? इक्थियोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? और कैलोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? कैलोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? बोलेंगे भाई फटाफट से, फटाफट से बोलो भाई, फटाफट से बोलेंगे। सही है, ऑटो लैरिंगोलॉजी यही, ठीक है, ऑटो लैरिंगोलॉजी एकदम सही लिख रहे थे हम, सही है वो। एग्रोस्टोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? घास का अध्ययन होता है। ऑर्थोलॉजी में क्या होता है? जोड़ों का अध्ययन होता है। क्या होता है? जोड़ों का अध्ययन होता है। हर्पेटोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? सरीसर्प का अध्ययन होता है, सरीसर्पों का अध्ययन किया जाता है। इक्थियोलॉजी में किसका? मछली का अध्ययन किया जाता है। कैलोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? सुंदरता का अध्ययन किया जाता है, जिसका, जिसका लड़कों से कोई लेना देना नहीं है, लड़कों को सुंदरता से कोई लेना देना नहीं है। हमारा तो तुम्हें पता ही है भैया, सुबह उठे अपने दो लोटा पानी डाला और तैयार हो गए हम। तो हमें तैयार होने में लगती कितनी है? एक से डेढ़ मिनट तैयार होने में लगती है। तो हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है। ये किसके लिए? महिलाओं के लिए बनाई गई एक शाखा है। इमल्टेशन किसकी प्रक्रिया है? बोलो फटाफट से, इमल्टेशन <laughs> किसकी प्रक्रिया है? क्या कहेंगे? माता के शरीर के अंदर एक बच्चे का विकास, ये इमल्टेशन होता है। एक गर्भाशय के लाइनिंग से युग्मनज का जुड़ना, ये होता है इमल्टेशन। माता के रक्त प्लेसेंटा के माध्यम से पोषण मिलना, ये इमल्टेशन होता है। या भ्रूण, भ्रूण, ये भ्रूस लिख दिया, भ्रूण और इसकी पोषण का विकास जो होता है ये होता है नहीं जी, एक गर्भाशय का लाइनिंग से युग्मनज का जुड़ना, युग्मनज का जुड़ना। देखो होता क्या है दरअसल में, मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले क्या बनते हैं? सबसे पहले बनते हैं युग्म बनते हैं। क्या बनते हैं मानव शरीर में? क्या बनते हैं पहले? युग्म बनते हैं। और युग्म बनते हैं, इसको बोलते हैं हम युग्मनजकरण। क्या बोलते हैं? युग्मनजकरण इसको हम बोलते हैं। और अंग्रेजी में इसी को क्या बोलते हैं हम? गेम लोगेनेसिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं? गेम लोगेनेसिस इसको हम कहते हैं। इस प्रक्रिया में क्या होता है बच्चे? युग्म का निर्माण होता है। क्या होता है? युग्म का निर्माण होता है। दूसरा होता है आपका वीर्य सेचन होता है। वीर्य सेचन होता है, यानी कि पुरुष के शरीर से वीर्य कहां पर आपका स्त्री के शरीर में पहुंचता है, इसको हम बोलते हैं इनसेमिनेशन। क्या बोलते हैं? इनसेमिनेशन बोलते हैं। और मतलब कि ये क्या हो गया? मेल और फीमेल का एक मिलन हो गया प्रजनन के लिए। क्या हो गया? मेल प्लस फीमेल। तीसरे स्टेज में आपका क्या होता है? फर्टिलाइजेशन होता है। क्या होता है प्यारे दोस्त? तीसरी स्टेज में फर्टिलाइजेशन होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं? निषेचन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? निषेचन बोलते हैं। निषेचन में क्या होता है? जो पुरुष के शुक्राणु है वो महिला के अंडाणु से क्या होते हैं? मैच होते हैं। यहां पर क्या होता है? शुक्राणु, शुक्राणु प्लस अंडाणु की क्या होती है? क्रिया होती है। शुक्राणु प्लस अंडाणु, और जैसे ही ये मिलते हैं, क्या बोलते हैं? जैसे ही ये मिलते हैं, और ये मिलते कहां पर हैं आपका? क्या बोलोगे? फैलोपियन ट्यूब में मिलते हैं। क्या बोलोगे? फैलोपियन ट्यूब में, जो महिला की भ्रूण क्या बोलते हैं उसको, जो गर्भ की नालिका से पहले होती है फैलोपियन ट्यूब, उसमें जाकर के मिलते हैं, और तभी क्या बनता है, इसको क्या बोलते हैं? जायगोट बनता है। क्या बनता है? जायगोट बनता है, जिसको हम युग्मनज कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? हम युग्मनज कहते हैं। और यहां क्या बन जाता है आपका? जायगोट बन जाता है। और ये जायगोट कहां पर पहुंच जाता है? फिर ये कहां पर पहुंच जाता है? तो इसी को कहते हैं कि ये जायगोट बनकर के गर्भाशय की लाइनिंग से जुड़ जाता है। जुड़ता क्यों है? अपने खाने के लिए, अपने विकास के लिए ये जुड़ जाता है। कहां जुड़ जाता है? अपने विकास के लिए ये जुड़ जाता है। नेक्स्ट आगे आएंगे, अगले प्रश्न पर आओ। बोलेंगे भ्रूण नहीं, भ्रूण होगा, भ्रूण। भ्रूण को भोजन किस माध्यम से प्राप्त होता है? भ्रूण को भोजन किस माध्यम से प्राप्त होता है? तो किस माध्यम से प्राप्त होता है? बोलो, माता की धमनियों से, गर्भाशय द्वारा प्राप्त होता है, गर्भनाल के द्वारा, गर्भनाल के द्वारा प्राप्त होता है, या फिर आपका एम्यूनिटिक सेक के द्वारा। तो क्या बोलोगे? गर्भनाल के द्वारा प्राप्त होता है। किसके द्वारा प्राप्त होगा? गर्भनाल के द्वारा प्राप्त होता है। बहुत गजब भाई। दुनिया का पहला प्रोग्रामर किसे माना जाता है जिसने कोई सॉफ्टवेयर बनाया? दुनिया का पहला प्रोग्रामर, तो क्या कहोगे? एडा लवलेस को माना गया है। किसको माना गया है? एडा लवलेस को माना गया है। टिम बर्नर्स ली किसके आविष्कारक हैं? W W W nineteen eighty nine, most important mark करना। डब्ल्यू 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 का आविष्कार किसने किया था? क्या बोलते हैं इसको? वर्ल्ड वाइड वेब इसको हम कहते हैं। और वर्ल्ड वाइड वेब किसने बनाया था? 1989 में बनाया था टिम बर्नर्स ली ने। एलन ट्यूरिंग, इसको सुनो भाई, एलन ट्यूरिंग को सुनो, मेरी बात सुनो। एलन ट्यूरिंग कौन है? ये एलन ट्यूरिंग कौन है? एलन ट्यूरिंग है आपका आधुनिक कंप्यूटर का जन्मदाता। कौन है ये? मॉडर्न कंप्यूटर का फादर किसको बोलेंगे? The father of modern computing. आधुनिक कंप्यूटर का पिता कौन है? ये एलन ट्यूरिंग है। ठीक है, अब दो प्रश्न सुनो, मुझे बताओ सुपर कंप्यूटर के पिता कौन है? कई बार मैं आपको बता चुका हूं सुपर कंप्यूटर के पिता कौन है। और एक क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, भारतीय सुपर कंप्यूटर के पिता कौन है? भारतीय सुपर कंप्यूटर के, भारतीय सुपर कंप्यूटर के पिता कौन है?
ये बताना है आपको। और कंप्यूटर के पिता तो सभी जानते ही होंगे, फादर ऑफ कंप्यूटर ये कौन है? ये तो चार्ल्स बेबेज है। कौन है ये? चार्ल्स बेबेज है। इसको तो नर्सरी क्लास का बच्चा भी जानता है। सुपर कंप्यूटर के पिता कौन है? तो आप कहेंगे सेमोर क्रे हैं। कौन है? सेमोर क्रे हैं सुपर कंप्यूटर के पिता को, क्योंकि इनकी कंपनी थी क्रे कंपनी, और क्रे कंपनी ने ही दुनिया का पहला सुपर कंप्यूटर बनाया और इन्होंने ही बनाया था सीडीसी छियासठ सौ। सीडीसी छियासठ सौ ये क्या था? दुनिया का पहला सुपर कंप्यूटर था। क्या था? दुनिया का फर्स्ट सुपर कंप्यूटर कौन सा था आपका? सीडीसी छियासठ सौ था। ठीक है, कोई दिक्कत? और बच्चे भारतीय सुपर कंप्यूटर के पिता कौन है? क्या बोलोगे? विजय हैं। कौन है? क्या नाम लोगे इनका? विजय है। विजय पांडुरंग, क्या बोलोगे? विजय पांडुरंग भाटकर हैं। विजय पांडुरंग भाटकर हैं भारतीय सुपर कंप्यूटर के पिता। ठीक है, कोई दिक्कत? अगले प्रश्न पर आ जाओ। कोई व्यक्ति कंप्यूटर साक्षर कहलाता है यदि वह सक्षम हो केवल किसमें सक्षम हो? आवश्यक एप्लीकेशन को चलाने में, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर बनाने में, प्रोग्राम लिखने में या दूसरे कंप्यूटर को हैक करते हैं। तो जो आवश्यक एप्लीकेशंस यूज कर पाए उसी को क्या बोलते हैं हम? उसी को बोलते हैं कंप्यूटर का साक्षर। बताओ कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? कंप्यूटर लिटरेसी डे कब मनाया जाता है? तो दो दिसंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? दो दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, आईएनए बचाव समिति में शामिल अग्रगण्य वकील कौन थे? आईएनए इंडियन नेशनल आर्मी, जिसको भारतीय हिंद फौज कहते हैं, क्या बोलते हैं? आजाद हिंद फौज के नाम से भी हम जानते हैं। आजाद हिंद फौज के बचाव समिति थी, मैंने बताया उन पर चला था लाल किला मुकदमा। क्या चला था? लाल किला मुकदमा चला था। और जब ये लाल किला मुकदमा उन पर चला, लाल किला मुकदमे में कौन थे? आपके कैप्टन प्रेम सहगल थे, जिनको मुख्य अभियुक्त बनाया गया था। गुरुबख्श सिंह थे, ये नाम पूछे जाते हैं सभी, गुरुबख्श सिंह थे, गुरुबख्श सिंह थे और शाहनवाज खान थे। कौन थे? शाहनवाज खान थे। ठीक है, तो ये क्यों चला? क्योंकि आप सभी जानते हो ये लोग किसकी तरफ से लड़े थे? सुभाष चंद्र बोस की आजाद हिंद फौज की तरफ से लड़े। आजाद हिंद फौज जिसने एक अस्थायी सरकार बना ली थी, कल ही बताया, अस्थायी सरकार को नौ देशों में मान्यता थी, नौ देशों का उसका अपना एक संविधान भी था। तो ये जो लोग जब भारत में आए, सेकंड वर्ल्ड वॉर जब खत्म हो गया, ये हीरो बन गए लोग, पूरे भारत की भीड़ उमड़ गई और लाल किले के पास में जब इनकी सुनवाई होती तो लोग घेर लेते थे। ऐसा माहौल बन गया कि इन लोगों को, जो लोग ये लाल किला मुकदमा जिन पर ये ब्रिटिश सरकार चला रही है, इनको अब ये तोड़ करके दीवारें अब बाहर लेकर के आए। तो इसमें कौन थे आपके? बोलेंगे भाई क्या भूलाभाई देसाई, तेज प्रताप, तेज बहादुर सप्रू थे या आसफ अली थे? क्या कहेंगे? तो कहोगे भूलाभाई देश कौन? भूला भाई देसाई, तेज प्रताप, तेज बहादुर सप्रू और आसफ अली थे। विकल्प ए एकदम ठीक है। क्या बोलोगे? विकल्प ए एकदम ठीक है। क्यों जी? कैलाशनाथ काटजू नहीं थे? थे, कैलाशनाथ काटजू भी थे। क्या पंडित नेहरू नहीं थे? ये भी थे। तो इन लोगों ने मुकदमा नहीं लड़ा। पहले शुरुआत में गए आपके भूला भाई देसाई। कौन गए? भूला भाई देसाई गए। और जब भूला भाई देसाई मतलब ये इनकी तबीयत खराब हो गई, इनकी तबीयत खराब होने के बाद में किन लोगों ने तेज प्रताप, तेज बहादुर सप्रू और एक थे आपके तेज बहादुर सप्रू जी के साथ में इनके सहायक थे दिलीप सिंह। क्या बोलोगे? दिलीप सिंह ने कार्रवाई इसमें की थी। दिलीप सिंह के साथ में एक थे आपके पी एस सेन, प्यारे दोस्त कौन थे? पी एस सेन थे। और एक थे जुगल किशोर रुख। कौन थे? जुगल किशोर। इन व्यक्तियों ने कार्रवाई की है। समिति में ये लोग थे। तो ये अग्रगण्य वकील नहीं थे जिन्होंने मुकदमा लड़ा हो। तो विकल्प एकदम ठीक हो जाएगा। जिन्ना नहीं भाई, जिन्ना पर लड़ा जा रहा मुकदमा। किस समझौते के तहत मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग के पृथक निर्वाचन की मांग कांग्रेस ने मान ली थी? बोलो भाई फटाफट से, कब मान ली गई थी? इन्होंने कहा कि मोहम्मद अली जिन्ना और मुस्लिम लीग के पृथक निर्वाचन की मांग कांग्रेस ने मान ली कि भाई इनका जो मुस्लिम लीग है इसकी सीटों का निर्वाचन अलग से होगा। तो आप कहेंगे पूना समझौता? नहीं जी, पूना समझौता मैंने कल ही आपको समझाया 24 सितंबर 1932 में। यह कहां हुआ था? यरवदा जेल में गांधी जी और आपका किनके बीच में? बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर के बीच में हुआ था। लखनऊ समझौता, लखनऊ समझौता बोलो भाई, लखनऊ समझौते में इन्होंने माना 1916 का है लखनऊ समझौता, जब लखनऊ अधिवेशन हुआ था। देखो दो आपको कभी नहीं भूलने, एक तो 1907, 1907 सूरत में क्या हुआ था? सूरत अधिवेशन में, सूरत अधिवेशन में क्या हुआ था? कांग्रेस बट गई थी। क्या हो गया था यहां? कांग्रेस का नरम दल और गरम दल में विभाजन हो गया था। क्या हो गया था? कांग्रेस का विभाजन हुआ था कब? आपका 1907 में। अध्यक्ष बताएंगे 1907 में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? कई बार बताया है आपको। और 1916 में प्यारे दोस्त क्या हुआ था? ये जो नरम दल था, नरम दल था, नरम दल प्लस में गरम दल भी इकट्ठा हो गया, नरम दल भी, और साथ में मुस्लिम लीग भी इन्हीं के साथ मिल गया। रास बिहारी घोष, रास बिहारी घोष बिल्कुल ठीक आंसर आता हुआ। तो यहां अध्यक्ष थे आपके रास बिहारी, कौन बोलोगे? रास बिहारी। 1916 में जब ये एक हुए, लखनऊ में हुआ इनका एकीकरण। और बच्चे यहां कौन थे? एसी मजूमदार अध्यक्ष थे। कौन थे? एसी मजूमदार अध्यक्ष थे। और यहीं पर प्रत्यक्ष जो आपका बात थी कि प्रत्यक्ष किसको मानना है, हम लोगों को प्रत्यक्ष निर्वाचन की बात को स्वीकार कर लिया। नेक्स्ट है, वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस अधिवेशन जिसमें सविनय अवज्ञा प्रस्तावों को स्वीकार किया गया, सविनय अवज्ञा प्रस्ताव जिसमें स्वीकार किए गए, सविनय अवज्ञा आंदोलन भारत में चला 1930 से लेकर के 1934 तक, 1930 से 1934 तक। तो पूछ रहा ये जो प्रस्ताव स्वीकार हुए ये कहां हुए थे? तो उन्नीस सौ उनतीस नेहरू अध्यक्ष कहां? लाहौर में।
और यहीं लाहौर में पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव भी पेश हुआ था। क्या हुआ था? पूर्ण स्वराज्य का प्रस्ताव भी यहीं पर आपका क्या हुआ था? पेश किया गया था। यह बात आपको याद रख लेनी है, ठीक है? कोई दिक्कत भाई? आगे आएंगे। नेक्स्ट है, फ्रांसीसी क्रांति किस वर्ष में शुरू हुई? फ्रांसीसी क्रांति किस वर्ष में शुरू हुई? विश्व की बच्चे जो ये प्रमुख क्रांति है, इन सभी से प्रश्न पूछे जाते हैं। फ्रांसीसी क्रांति क्या बोलोगे? जब आपका नेपोलियन बोनापार्ट था, नेपोलियन बोनापार्ट के समय कब चली? सत्रह सौ नवासी से लेकर के सत्रह सौ निन्यानवे तक चली। आपसे अगर कोई पूछे कि ये नेता कौन था, नेता कौन था फ्रांसीसी क्रांति का, तो क्या बोलोगे? वॉल्टेयर कौन था? वॉल्टेयर और आपका मॉन्टेक्यू, ये कौन थे आपका, ये कौन थे आपका, क्या बोलोगे? ये नेता थे किसके? फ्रांस की क्रांति के। क्योंकि ये किसके खिलाफ थे? शासन के खिलाफ थे, शासन के खिलाफ थे। और बच्चे शासन के खिलाफ में दुनिया को एक उम्मीद जगी कि हाँ, राजा को उसके, राजा को उसके तख्त से अपदस्थ किया जा सकता है, हटाया जा सकता है। मुझे बताओ फ्रांस की क्रांति से भारतीय संविधान में क्या लिया गया है? आपके कमेंट्स के इंतजार में। फ्रांस की क्रांति से भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान में क्या लिया गया है, किसकी भावनाएं ली गई हैं? तो आंसर करेंगे फटाफट से, उम्मीद करूंगा आएगा बहुत सारे बच्चों का आंसर। बहुत बढ़िया, बहुत गजब। नहीं, अभी किसी का भी आंसर नहीं आया, अभी किसी का भी आंसर नहीं आया। सत्रह सौ निन्यानवे टीपू सुल्तान की मृत्यु हुई। कल्पना राजपूत जी शाबाश कुड़िया, ऐसे ही नाम रोशन करो, आपका लिंक बनना चाहिए और घटनाओं से भी। स्वतंत्रता, समानता, नहीं भाई अभी पूरा उत्तर किसी का। जीटी गज्जू ठाकुर, उत्तर दिखाओ भाई, क्या बोला इन्होंने? स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व की बात की गई। जीटी गज्जू ठाकुर, बहुत बढ़िया भाई। तो क्या बोलोगे? ऐसी बच्चे आपसे पूछा जाता है रूसी क्रांति कब हुई थी? रूसी क्रांति जब प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था उन्नीस सौ सत्रह में हुई थी। यहां नेता कौन था? लेनिन नेता था, जिसने ये क्रांति सफल बनाई थी। आपसे पूछेगा इंग्लैंड की क्रांति, इंग्लैंड की क्रांति जिसको गौरवपूर्ण क्रांति भी कहते हैं, क्योंकि यहां खून नहीं बहा, इसको गुलाबों का युद्ध भी कहते हैं। जैसे किसी ने एक दूसरे को कांटे नहीं मारे, गुलाब फेंक फेंक के मारे हों, क्योंकि थोड़े से विरोध के बाद ही क्या कर दिया, गद्दी छोड़ दी गई सोलह सौ अट्ठासी में। आपसे पूछे अमेरिकी क्रांति कब हुई? अमेरिकी क्रांति जो अमेरिका की स्वतंत्रता के लिए चला युद्ध था और सत्रह सौ पचहत्तर से लेकर के उसके आजाद होने के बाद सत्रह सौ तिरासी तक चला था। कब? सत्रह सौ तिरासी तक चला था। कोई दिक्कत? नेक्स्ट, अगले पर आएंगे। बियर और बुल शब्दों का प्रयोग किस क्षेत्र में होता है? बियर और बुल शब्दों का प्रयोग किस क्षेत्र में होता है? चिड़ियाघर, कृषि, शेयर बाजार और पशुपालन में। तो बियर और बुल, ये क्या मतलब है? बियर और बुल, बुल का मतलब होता है सांड जब शेयर ऊपर की ओर जाते हैं, बियर भालू डरपोक जब शेयर नीचे की तरफ आते हैं। शेयर बाजार से संबंधित है। किससे? शेयर बाजार से संबंधित है। मुझे बताओ भारत का पहला स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? भारत का पहला स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? तो क्या बोलोगे? पहला स्टॉक एक्सचेंज है भैया जी क्या? बॉम्बे। कौन सा है आपका? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है, बहुत पूछा जाता है। इसको क्या बोलते हैं? BSE, Bombay stock exchange. कब स्थापित किया गया था बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को, यह बताओगे तो क्या आंसर आना चाहिए? 1875 होना चाहिए। फिर पूछेगा एनएसई ये कहां है? नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। क्या बोलोगे? नेशनल स्टॉक एक्सचेंज ये कब स्थापित किया गया था? ई क्या बोलोगे? एनएसई को कब स्थापित किया गया था? सारे प्यारे दोस्त बोलो भाई। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज 1875 में स्थापित किया गया, एनएसई को उन्नीस सौ बानवे में स्थापित किया गया। कहां? दोनों कहां है आपके? क्या बोलोगे? मुंबई में स्थित हैं, मुंबई में स्थित हैं। ठीक है, जितने भी हमारी सिक्योरिटीज है, जो शेयर बाजार है, शेयर बाजार को कंट्रोल करने वाली संस्था कौन सी है जो शेयर मार्केट के लिए नियम बनाती है? फटाफट से बोलो, शेयर मार्केट के नियमन के लिए संस्था कौन सी है? नियमन के लिए कौन सी संस्था, कौन सी ऑर्गेनाइजेशन काम करती है? तो क्या बोलोगे भैया? सेबी है। क्या है? सेबी है। क्या बोलते हैं इसको? भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड, भारतीय प्रतिभूति, भारतीय प्रतिभूति एवं विनियमन बोर्ड। क्या बोलते हैं इसको? विनियमन बोर्ड इसको हम कहते हैं। इसी का मतलब क्या होता है? सिक्योरिटीज बहुत पूछी जाती है, securities and exchange board of India, securities and exchange exchange board of India होता है सेबी। इसकी स्थापना पूछे ना प्यारे दोस्तों 1988 में, 1988 में। इसका एक्ट पूछे सेबी का तो उन्नीस सौ बानवे में। हेडक्वार्टर पूछे आपसे तो मुंबई में होगा। हेडक्वार्टर पूछे तो क्या बोलोगे? मुंबई में क्या है इसका हेडक्वार्टर स्थित है। एक्ट कब आया सेबी का? उन्नीस सौ बानवे में आया। सेबी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ अट्ठासी में हुई। सेबी का काम क्या है? जो आपका स्टॉक मार्केट है इसको कंट्रोल करना। सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज कौन सा है? कौन सा है? बीएसई है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना कब हुई? अठारह सौ पचहत्तर में। जब सेबी एक्ट आया तभी एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की स्थापना भी मुंबई में उन्नीस सौ बानवे में हुई। चलो भाई आगे नेक्स्ट है। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा अक्टूबर 2017 में राज्य में किसानों का समर्थन देने के लिए शुरू की गई कम कीमत भुगतान, यानी बाजार में जब किसी चीज की कीमत गिर जाती है और जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता है, न्यूनतम समर्थित मूल्य, उसके बीच का जो अंतर है वो अगर किसान को जो घाटा हो रहा है, नहीं मिल पा रहा, तो सरकार उस पैसे को देगी और सरकार उस पैसे को देगी। इस योजना का नाम है भावांतर भुगतान योजना। क्या नाम है? भावांतर भुगतान योजना है। नेक्स्ट है, इसरो की मास्टर कंट्रोल सुविधा हासन में है। कहां है? इसरो की मास्टर कंट्रोल सुविधा कहां है? हासन में स्थित है। तो बताओ भाई, हासन में स्थित है और ये हासन कहां पड़ता है? आंध्र प्रदेश में, उड़ीसा में, कर्नाटक में या महाराष्ट्र में? क्या बोलोगे? कर्नाटक में स्थित है जी। कहां स्थित है? कर्नाटक में स्थित है। मुझे बताओ प्यारे दोस्त, इसरो की स्थापना कब हुई थी? इसरो की स्थापना कब हुई थी? फटाफट से बताएंगे। मुझे आप लोग बताओ डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? ये भी प्रश्न आप मुझे बताएंगे। मुझे आप बताओ जो श्री हरिकोटा है, जिसको नाम दिया गया है सतीश धवन, क्या श्री हरिकोटा जो आपका प्रक्षेपण स्थल है, श्री हरिकोटा प्रक्षेपण स्थल, ये कहां पर आपका मौजूद है? तो क्या बोलोगे भैया जी? आंध्र प्रदेश में मौजूद है। यहीं पर है आपका सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। क्या है? सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र। अब हम बात करते हैं किसकी? ISRO, Indian Space Research Organisation. इसकी स्थापना कब हुई? तो बोलोगे 1969 में हुई थी। और इसका हेडक्वार्टर कहां है प्यारे दोस्त? बंगलुरु में। क्या है इसका हेडक्वार्टर स्थित है। DRDO, defence research development organisation. भैया दोनों में अंतर क्या है? देखो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ये क्या करता है आपका? ये स्पेस संबंधी प्रोग्राम को देखता है, भारत के अंतरिक्ष प्रोग्राम को देखता है। वहीं DRDO, defence research development organisation, ये क्या करता है? रक्षा अनुसंधान के लिए काम करता है। तो एपीजे अब्दुल कलाम जी ने सबसे ज्यादा काम कहां किया था? बोलो इसरो में काम करते थे या डीआरडीओ में? बोलो भारत की रक्षा प्रणाली उन्होंने मजबूत की या भारत का अंतरिक्ष कार्यक्रम उन्होंने मजबूत किया? इसीलिए क्या बोलते हैं, उन्होंने भारत को मिसाइल दी, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया उनको कहा जाता है। तो सबसे ज्यादा काम उन्होंने कहां किया? आपका डीआरडीओ में किया था। कहां? डीआरडीओ में काम किया था। इसरो में तो इसीलिए कहते हैं भारत के अंतरिक्ष कार्यक्रम के जनक कौन है? वो थे विक्रम साराभाई। कौन थे? विक्रम साराभाई। और विक्रम साराभाई के बाद में अध्यक्ष इसरो के कौन बने थे? वो बने थे आपके सतीश धवन। तो ये जो श्रीकोटा प्रक्षेपण स्थल है, ये नाम किसके नाम पर है? ये सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र इसको नाम दिया। सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, अंतरिक्ष केंद्र कहां है आपका? आंध्र प्रदेश में स्थित है। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में। हेडक्वार्टर पूछे प्यारे दोस्त क्या बोलोगे? हेडक्वार्टर भैया जी नई दिल्ली में स्थित है। कहां स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है। बहुत बढ़िया भाई, बहुत गजब। नेक्स्ट अगले प्रश्न पर आ जाओ। निम्नलिखित में से कौन सा कौन सा एशिया का देश नहीं है? कौन सा एशिया का देश नहीं है? देश बताओ, इनकी राजधानी बताओ तुरंत। तो बोलो भाई मलेशिया क्या एशिया का? हाँ जी बिल्कुल एशिया का है। कुआलालंपुर क्या है? इसकी राजधानी है। इंडोनेशिया क्या भैया एशिया का है? हाँ जी। जकार्ता क्या है इसकी? भाई जकार्ता तो गलत लिख दिया मैंने, जकार्ता क्या बोलोगे? इसकी राजधानी है। अब ठीक लिखा गया रहा।
रोमानिया कहां का है? यूरोप का है। कहां का है? यूरोप का है रोमानिया। और कंबोडिया क्या? कंबोडिया की राजधानी क्या है? आपकी नामपेन है। क्या बोलोगे? नामपेन राजधानी किसकी है? कंबोडिया की है, ये आपको पता होना चाहिए। रोमानिया की राजधानी जो बता दे वो टॉपर ऑफ द क्लास बन जाए। बोलो भाई रोमानिया की राजधानी क्या होगी? तो रोमानिया की राजधानी है भैया जी क्या? बुखारेस्ट है। क्या है? बुखारेस्ट इसकी राजधानी है। भाई कमेंट सेक्शन पर कोई बैठा हुआ नहीं है। शिवम का उत्तर ठीक था। जीटी गज्जू ठाकुर ने तो भैया धुएं उठा रखे हैं, हर पर्सन को तुरंत बता देता, एकदम ठीक। ये कौन है, इसको दिखाना जरा, नुस्तारा। अबे किसका मौसी का नाम लिख रहा है? मैं राजधानी पूछ रहा हूं, वो लिख रहा नुस्तारा, खाला का नाम लिख रहा है भैया। चलो नेक्स्ट आगे आ जाओ। निम्न में से कौन सा विकल्प आसियान देशों के सदस्यों को दर्शाता है? इसमें एक लाइन छूटी हुई है। आसियान कौन सा विकल्प शुरुआती आसियान देशों को दर्शाता है? एक शब्द जोड़ना बस इसमें, शुरुआती आसियान देशों को दर्शाता है। कौन सा विकल्प है? बोलो फटाफट से, बोलेंगे फटाफट से। अच्छा तुम उसका बता रहे हो नुस्तारा, अच्छा मैंने इंडोनेशिया का लिखा, सॉरी सॉरी सॉरी। इंडोनेशिया ने क्या घोषणा किया? जकार्ता बदली नहीं उन्होंने। मेरी बात सुनो, जकार्ता उन्होंने बदली नहीं, क्या बोला उन्होंने? नुसंतारा भी अब राजधानी होगी। किसकी होगी? नुसंतारा भी राजधानी होगी। ठीक है, मुझे लगा रोमानिया का उत्तर बता रहा है। आगे आएंगे, निम्न में से कौन सा विकल्प शुरुआती आसियान देशों के सदस्यों को दर्शाता है? शुरुआती आसियान सदस्य देशों को दर्शाता है। तो आसियान की अगर बात करते हैं, कब आसियान को फाउंड किया गया था? 1960, 1967 में इसको फाउंड किया गया। कौन है? आसियान है। कौन है? आसियान। और पूछे आपसे, बोलो फटाफट से <laughs> ये बताओ मुझे, आसियान की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ सड़सठ में हुई। आसियान में कुल कितने देश है? कमेंट सेक्शन में बोलो फटाफट से। आसियान, आसियान, आसियान को हम क्या बोलते हैं? दक्षिण पूर्वी जो एशियाई देश हैं, दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का सहयोग संगठन है आपका, association of South East, South East Asian nation. क्या बोलोगे? Association for South East Asian Nations, ASEAN है। दस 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 और सब बच्चों का आंसर एकदम से ठीक आता हुआ। इसमें क्या विकल्प बोलोगे? इंडोनेशिया शुरुआती, मलेशिया, फिलीपींस, सिंगापुर, थाईलैंड। विकल्प सी ठीक है, ये शुरुआती पांच देश हैं। देखो भाई आसियान ग्रुपिंग मैंने बोला कब फाउंड किया गया, बोलोगे भाई उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सड़सठ में बनाया गया इसको। तो क्या बोला, शुरुआती पांच सदस्यों के बाद में, क्या भैया जी पांच सदस्य बाद में जुड़े थे? हाँ पांच सदस्य बाद में जुड़े, तो याद रख लेना उन्नीस सौ चौरासी में इसमें जुड़ा था छठा सदस्य ब्रुनेई। कौन जुड़ा था? ब्रुनेई जुड़ा था आपका। और फिर आपका उन्नीस सौ पचानवे में जुड़ा था इसमें वियतनाम। कौन जुड़ा था? वियतनाम इसमें उन्नीस सौ पचानवे में जुड़ा। और जैसे अगर मैं बात करूं लाओस और म्यांमार की, किसकी? उन्नीस सौ सत्तानवे में जुड़े आपका लाओस लाओस और म्यांमार, कौन से? लाओस और म्यांमार कब जुड़ते हैं इसमें? उन्नीस सौ सत्तानवे में जुड़े। और कौन सा रह गया आपका दसवां? दसवां कौन सा रह जाता है भाई? हम्म, कंबोडिया। हाँ, कंबोडिया कब जुड़ा आपका? क्या बोलेंगे? कंबोडिया भैया हमारा जुड़ता है ये उन्नीस सौ निन्यानवे में, सबसे अंत में। तो क्या बोलोगे? ये कंबोडिया सबसे बाद में जुड़ा। तो कौन कौन है आसियान में? लाओस है, म्यांमार है, थाईलैंड है। क्या बोलोगे? Laos, Myanmar, Thailand, Vietnam, Cambodia, आपका मलेशिया, सिंगापुर हो गया, इंडोनेशिया हो गया, ब्रुनेई हो गया और फिलीपींस हो गया। क्या हो गया? फिलीपींस हो गया। तो ये कितने हैं? ये दस देश हैं। चलो भाई अगले पर आ जाओ। तजाकिस्तान की राजधानी क्या है? बोलो फटाफट से, तजाकिस्तान की राजधानी क्या है? बोलो बढ़िया। सेवा यादव जी एकदम ठीक लिख रहे हैं, ब्रुनेई की राजधानी बंदर सेरी है। गजब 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 गजब। बोलो भाई आसगाबाद है, ताशकंद, ताशकंद तो किसकी है? उज्बेकिस्तान की है। किसकी? ब्लैक पे ब्लैक लिख रहा है पागल। ताशकंद किसकी है? उज्बेकिस्तान की है। किसकी है? उज्बेकिस्तान की है। तो बोलो भाई तजाकिस्तान की राजधानी क्या हो जाएगी? दुसानवे, दुसानवे, दुसानवे। क्या बोलोगे फटाफट से? क्या हो जाएगा? दुसानवे। भाई लाल मुंह वालों के उत्तर दिखाओ, इनके लाल मुंह वाले कैसे नाराज हो रहे हैं। क्या बोलोगे? इसका क्या हो जाएगा आपका? दुसानवे, एकदम ठीक है। मैं आपसे पूछूं प्यारे दोस्त, कजाकिस्तान की राजधानी बताओ, कजाकिस्तान की राजधानी बताओ, तो क्या बोलोगे? पहले अस्ताना थी, अब क्या हो गई? नूर सुल्तान हो गई दो हज़ार उन्नीस से। आपसे मैं पूछूं तुर्कमेनिस्तान की राजधानी बताओ, किसकी? तुर्कमेनिस्तान की राजधानी बताओ, तो क्या बोलोगे? असगाबाद है। क्या है? असगाबाद है। क्या है? असगाबाद है। बोलेंगे फटाफट से भाई, क्या कहेंगे? बोलो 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 फटाफट से। प्लीज हेल्प मी, मेरा एग्जाम है ट्रिपल सी का सोलह जुलाई को। भाई मैंने यूट्यूब पे मैराथन करवाई हुई है ट्रिपल सी नाम से, देख के चला जा और एक बार बाबा जी का नाम ले और एक बार अम्मा जी का नाम ले और एक बार पड़दादी का और पड़दादा का नाम ले और ट्रिपल सी पास। और देख ले, नहीं पूछ के गया ना अपने पूर्वजों को तो फिर पास नहीं होएगा। एक दिन जाके उन्हें याद करो जिन्हें तुम भूल चुके हो, और मेहनत करो, क्लास देखो, पास हो जाओगे। जाओ, आशीर्वाद। बोलो भाई, निम्नलिखित में से कौन उड़ान एक मजदूर बच्चे की पुस्तक के लेखक है? उड़ान एक मजदूर पुस्तक की लेखक है। अब थोड़ा सा मुझ में ऐसा ऐसा समझो तुम, वो आ जाएगा उत्साह क्लास में, क्योंकि हमारे प्रिय राहुल तेवतिया सर क्लास में आके बैठ चुके हैं। चलो भाई बोलो फटाफट से, क्या कहेंगे? तो उड़ान एक मजदूर बच्चे की, ये किसकी है भैया? उड़ान एक किसकी है? उड़ान मिथिलेश तिवारी की बुक है। लॉन्च किसने करा? अनूप जलोटा ने। कौन अनूप जलोटा? दिल्ली चुनाव जो हार गए थे, है ना, अनूप जलोटा। ऐसी लागी लगन मीरा हो गई मगन। चलो भाई बोलो फटाफट से, क्या बोलेंगे? तो मिथिलेश तिवारी इस बुक के लेखक हैं। भारत की स्वदेशी ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम का नाम क्या है? ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन सिस्टम मतलब दो ट्रेन आएंगी और टकराएंगी नहीं आपस में। कोलिजन को रोकने के लिए क्या किया गया इसमें? मोदी जी ने बोला बेटा अगर ये टेस्टिंग फेल हुई तो तुम दोनों इसके जिम्मेदार होगे। एक साथ इधर से आ रही ट्रेन में बैठा दिया रेल मंत्री को और इधर से आ रही ट्रेन में बैठा दिया जो रेलवे के चेयरमैन है, दोनों को अगर कोलिजन हुआ तो तुम दोनों जिम्मेदार होगे। तो सोचो उनको पहले ही बता दिया गया कि इस ट्रेन की जिस दिन टेस्टिंग होगी तुम दोनों बैठोगे एक दूसरे में, तो अगर ठुग्गी तो तुम ही जिम्मेदार हो, तो देख करके काम बढ़िया करवा लेना क्योंकि यात्रियों को बचाने की बात है। तो वो कोलिजन सिस्टम कौन सा बनाया गया? कवच बनाया गया, दो ट्रेनों को, दो ट्रेनों को क्या आपस में टकराने से बचाने के लिए। तो मुझे बताओ रेलवे के चेयरमैन वर्तमान में कौन है? रेलवे के चेयरमैन बताओ कौन है, और साथ में बताओ ये दोनों जो बैठे भैया पता चली दोनों निकल लेते, और केंद्रीय रेल मंत्री कौन है? तो क्या बोलोगे? अश्विनी कौन है? अश्विनी कौन है? ये केंद्रीय रेल मंत्री हैं, अश्विनी वैष्णव नाम है। क्या बोलोगे? अश्विनी वैष्णव नाम है। और रेलवे के चेयरमैन कौन है? वो वी के त्रिपाठी है। कौन है? वी के त्रिपाठी हैं। और ये कौन है? अश्विनी वैष्णव है। ठीक है, नेक्स्ट अगले पर आ जाओ। भारत का पहला मेडिकल सिटी इंद्रायणी मेडिसिटी किस राज्य में स्थापित होगा? तो पहले मेडिसिटी को कहां पर स्थापित किया जा रहा है? आपका महाराष्ट्र में स्थापित किया जा रहा है। निम्नलिखित में से किसने वर्ष 2022 के लिए एबेल प्राइज को जीता है? एबेल प्राइज जिसको हम गणित का नोबेल पुरस्कार भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको हम? गणित का नोबेल पुरस्कार भी कहते हैं। और गणित का नोबेल पुरस्कार इसकी शुरुआत कब हुई थी, कौन बच्चा बताएगा प्यारा दोस्त? तो आप कहेंगे इसकी शुरुआत हुई थी भैया जी 2003 में, और ये नॉर्वेजियन सरकार द्वारा दिया जाता है। किसके द्वारा? नॉर्वे के द्वारा दिया जाता है। किसके द्वारा? नॉर्वे के द्वारा। कब से शुरुआत? 2003 से शुरुआत हुई, और पहली बार जब ये मिला जिन पियर को मिला था। ये बात याद रख लेना, किसको मिला था? जिन पियर सेर को मिला था पहली बार। और ये व्यक्ति कौन है? 2003 में मिला था। बोलो भाई अब की बार किसको मिला है? डेनिस पार्लिन सुलिवन को मिला है। डेनिस पार्लिन सुलिवन को मिला है। मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूं, क्या किसी भारतीय को अब तक यह पुरस्कार मिला है या नहीं मिला है? एबेल पुरस्कार गणित में जो जबरदस्त काम कर रहे हैं उनको मिल रहा है। ऐसे जैसे मान के चलो कल को राहुल तेवतिया सर को मैथ में मिल जाएगा, तो ऐसे इतना जबरदस्त <laughs> तो ये क्या मैथमेटिशियंस को मिलता है, तो भैया हमें तो मिलेगा नहीं। जीएस वीएस के लिए तो कोई पुरस्कार है भी नहीं दुनिया में, करवा दो यार शुरू कुछ। तो क्या बोलोगे? डेनिस पार्लिन सुलिवन। और ये एक इंडियन हुए हैं, वो याद रख लेना, श्रीनिवास 2007 में। दरअसल में भारत के लोग भारत से भाग जाते हैं, 2007 में अमेरिकन नागरिकता इनके पास थी, लेकिन भारतीय मूल के हैं, भारतीय मूल के हैं श्रीनिवास जी, 2007 में इस पुरस्कार को पा चुके हैं। ठीक है, चलो आगे आएंगे। उत्तर प्रदेश वानिकी परियोजना कब प्रारंभ की गई?
उत्तर प्रदेश वानिकी योजना कब प्रारंभ की गई? 1 जुलाई 2001 को, 19 मार्च उन्नीस सौ पचानवे को, 19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को। तो क्या कहेंगे? 19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को शुरू की गई थी। अब देखो, वानिकी से संबंधित दो अधिनियम है, कभी मत भूलना। जो भी नोट करा रहा हूं प्यारे बच्चे, बस नोट करते चलो और अपनी उंगलियों पर रखनी है सारी चीज। अगली क्लास में तब आना, और अगर कुछ छुट जाए ना उसके लिए सैटरडे और संडे का वो गैप रखा है। बस पांच दिन ये तैयार कर रहे हैं और इस पांच के बाद सोमवार को होगा तुम्हारा भीषण टेस्ट। जो कुछ भी तुमने इस दस सेट में सीखा, देखूंगा कितना आपने सीखा है। तो बोलो भैया, 19 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को क्या वानिकी परियोजना कब प्रारंभ की गई? उन्नीस सौ अट्ठानवे को। मैं आपसे पूछता हूं, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब आया था? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, क्या बोलते हैं इसको? क्या बोलते हैं? Wild life wild life protection act की बात करते हैं। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ये कब आया था आपका? तो कहेंगे भैया 1972 का है। और एक पूछा जाता है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन आपका एक्ट, क्या बोलोगे? पर्यावरण संरक्षण अधिनियम कब आया था आपका? तो प्यारे दोस्त आपको ही बताना होगा भैया जी 1986 में आया था। तो ये पर्यावरण और वन्य जीव से रिलेटेड दोनों बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है, दोनों बहुत महत्वपूर्ण है। और सुनो, पर्यावरण दिवस जानते हो ना, ये 5 जून को मनाया जाता है। आज का होमवर्क का क्वेश्चन ले लो अपना, वन्य जीव दिवस, क्या बोला मैंने? विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? ये आज का आपका होमवर्क का क्वेश्चन है। उत्तर प्रदेश का वर्तमान स्वरूप निम्नलिखित में से किस दिन अस्तित्व में आया? उत्तर प्रदेश का वर्तमान स्वरूप किस दिन अस्तित्व में आया? बोलो फटाफट से, क्या कहेंगे? बहुत शानदार भाई, बहुत गजब। उत्तर प्रदेश का वर्तमान स्वरूप, वर्तमान स्वरूप गुरुजी लास्ट में स्पीड पढ़ लेते हो भैया, वो जो टाइम है ना 4:30 पर रीजनिंग की क्लास होती है, क्या कहेंगे? रीजनिंग की क्लास होती है। राहुल सर के आने के बाद आपकी स्पीड 2x हो गई भाई, एनर्जी, एनर्जी मैन है। ये नहीं कहते कि दोस्त के, जब दोस्त का हाथ साथ हो तो फिर कोई दिक्कत नहीं होती, फिर तो आपको नहीं होता होगा अपने दोस्त के साथ में पॉजिटिव फील। क्या बोलेंगे उत्तर प्रदेश का? तुम ये कहोगे जी दोस्त के साथ नहीं, हमें तो दोस्तनी के साथ में पॉजिटिव फील होता है। क्या बोलोगे? उत्तर प्रदेश का वर्तमान स्वरूप निम्नलिखित में से किस दिन अस्तित्व में आया? तो 9 नवंबर 2000 को आया भैया। कब आया? 9 नवंबर 2000 को। क्योंकि 9 नवंबर 2000 को क्या हुआ था, मैंने आपको बताया था आर्टिकल 3, आर्टिकल 3 में 3 आपके राज्य बनाए गए थे, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड। छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड। 1 नवंबर 2000 को, 9 नवंबर 2000 को आपका उत्तराखंड बना और आपका झारखंड बना था 15 नवंबर 2000 को। मैंने आपको बताया था 9 नवंबर 2000 को पिछली क्लास में कि उत्तर प्रदेश के जो 13 पहाड़ी जिले थे, जो 13 पहाड़ी जिले थे उनको काट करके क्या बना दिया गया? उत्तराखंड बना दिया गया। 13 पहाड़ी जिलों को काट करके कितने जिले काटे गए थे? 13 पहाड़ी जिले काटे गए थे। तो 9 नवंबर 2000 को क्या हो गया था? यूके अलग हो गया था। लेकिन उस टाइम इसका नाम यूके नहीं था, उस टाइम इसका नाम था क्या? उत्तरांचल। क्या नाम था? क्या बोलोगे? इसका नाम भैया जी उस समय उत्तरांचल हुआ करता था।
क्या बोलोगे? उत्तरांचल इसका नाम हुआ करता था। और उत्तरांचल ये नाम कब बदला गया? 2006 में इसको उत्तराखंड किया गया। क्या किया गया? 2006 में इसको उत्तराखंड किया गया। तो वर्तमान स्वरूप आज वाला जो उत्तर प्रदेश है वो इस तिथि को सामने आया था। नेक्स्ट है, भारत का मानक समय साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर कितने राज्यों से होकर के गुजरता है? जो भारत का मानक समय है, बोलो फटाफट से, बोलेंगे फटाफट से, भारत का मानक समय साढ़े बयासी डिग्री, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर कितने राज्यों से होकर के गुजरता है? जैसे प्यारे दोस्त कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर के गुजरती है? आपका क्या बोलते हैं, आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। इधर गुजरात, राजस्थान, आपका एमपी, छत्तीसगढ़, फिर कहां से आपका झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम, ये आठ राज्य। ऐसे ही जो साढ़े बयासी डिग्री ये पूर्वी रेखा ये कितने राज्यों से होकर के गुजरती है? पांच राज्यों से होकर के गुजरती है। और पांच राज्य कौन कौन से? आपका यूपी है, एमपी है, फिर आपका छत्तीसगढ़ है, फिर आंध्र प्रदेश है और फिर तेलंगाना है। क्या है बोलो? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना है। पांच राज्यों से होकर के प्यारे दोस्त गुजरती है, ये आपको पता होना चाहिए। अंतिम प्रश्न है आज का, और बताओ भाई क्या स्कोर किया है और कितना मजा आ रहा है ये भी बता दो। उत्तर प्रदेश के तराई क्षेत्र में किस फसल की कृषि बड़े पैमाने पर की जाती है? तो तराई क्षेत्र से मतलब है उत्तर प्रदेश में धान और गन्ने की खेती बहुत होती है भैया, कपास और गेहूं नहीं। तराई क्षेत्र में क्या धान और गन्ना बहुत होता है, यानी किसकी? खरीफ की फसलों में। तो क्या बोलोगे? केवल एक और चार, केवल एक और चार। बच्चे मेरे प्यारे दोस्त, मैं आपको बता रहा हूं, जिंदगी में शक्तिमान बनने का एक ही मौका आपको मिलेगा जब आप लड़ना सीखोगे। कब? जब आप किलविश से, अंधेरे से, किलविश का मतलब है अंधेरा, जब आप अंधेरे से भिड़ना सीखोगे, उंगली दर्द तो करेंगी लिखते लिखते, लेकिन रुक जाना नहीं है। रुक जाओगे तो भैया क्या हो जाएगा, फिर पीछे रह जाओगे। और पीछे रहने वाले हो तो अभी पीछे रह जाना, ऐसा ना हो आधी दौड़ दौड़ के और बीच में बंद कर दो ना। ना मुन्ना ना, दौड़ दौड़ेंगे तो पूरी दौड़ेंगे। तो क्या बोलेंगे, ये तेरे जीवन की आखिरी दौड़ हो सकती है। तो क्या कहता मिल्खा, गुरुजी दौड़ूंगा भी ऐसे ही। तो भैया संघर्ष करते रहे, मेहनत करते रहे, औरों से ज्यादा मेहनत करनी है भाई, इतनी बात समझ लो बस, नहीं तो कोई तुमसे ज्यादा करेगा तो तुम्हारी मेहनत का कोई अर्थ नहीं रह जाएगा। तो सबसे ज्यादा मेहनत करो और पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। हेलो हेलो हेलो, मेरी आवाज़ सुन पा रहे हैं प्यारे दोस्त? बताएंगे एक बार, एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे मेरी आवाज़ क्या आप सुन पा रहे हैं? वापस आ जाओ भाई, वापस। देखो यहाँ हमने एक चीज़ गलती कर दी, अभी मैंने कमेंट सेक्शन में देखा एक बच्चे का कि शायद उड़ीसा होगा, शायद नहीं पक्का उड़ीसा ही होगा। क्या बोलोगे? आंध्र प्रदेश की जगह मैं तेलंगाना लिख दिया यहाँ मैंने, क्या होगा? उड़ीसा होगा प्यारे दोस्त। इसके लिए रियली सॉरी, ये ठीक कर लेना आप। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, फिर छत्तीसगढ़, फिर आंध्र प्रदेश और फिर क्या होगा? उड़ीसा होगा। ये यूपी पुलिस लवर ने बताया था हमें। तो ठीक है, अपना ख्याल रखो और कमेंट सेक्शन में बोल देना बच्चों को। Bye bye, take care.